Subject verb agreement में बेटा ध्यान से सुनना, subject verb agreement क्या है। जब आपको मैंने टेंस पढ़ाया था बेटा, तभी मैंने subject verb agreement करा दिया था आपको। क्या? आई कम, दे कम, है ना, और ही आ गया तो कम्स था। और मैंने उसी समय कहा था भाई सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब होगा, और अगर प्लूरल सब्जेक्ट है तो मैंने कहा था प्लूरल वर्ब होगा, और ये मैंने आपको टेंस में करा दिया था। भाई यही तो है subject verb agreement, है ना। क्या है? कल सीपीओ मेंस है विजय काद्यान, बेटा ऑल the best, और मेरी तरफ से एकदम फोड़ के आ जाओ, ठीक है। चलिए सुनो, <clears throat> singular subject के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ बेटा प्लूरल वर्ब। लेकिन ये तो बोलोगे मैडम ये तो पढ़ चुके हैं, ये कौन सा नई चीज पढ़ा रही हो आप, ये तो हम पढ़ चुके हैं। बेटा इतना तो आपको आना चाहिए। लेकिन अगर मैं ये कहूं I do my work myself, तो बेटा यहां पर एक चीज मार्क कर रहे हो कि इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हमने do verb लगाया, लेकिन इसके अकॉर्डिंग आई के अकॉर्डिंग माई लगाया, और आई के अकॉर्डिंग ही my self लगाया। मैंने कोई own self, her self, your self नहीं लगाया। आई था तो बेटा आई, मी, माई, my self होता है। तो बोलोगे ये subject verb agreement तो है नहीं, यानी अगर ये subject verb agreement नहीं है तो फिर ये क्या है? याद रखना बेटा, एक वाक्य में खाली सब्जेक्ट और वर्ब ही एग्री नहीं करता, बल्कि सब्जेक्ट के अनुसार सब कुछ एग्री करेगा, यानी वर्ब भी, एडजेक्टिव भी और प्रोनाउन भी। इसी को तो कहते हैं सिंटेक्स। अगर आप कहोगे कि भाई subject verb agreement में क्या पढ़ेंगे, तो बेटा subject verb agreement बहुत सारे टीचर्स आपको कहेंगे कि subject verb agreement क्या होता है, ये चैप्टर तो रॉन्ग है। बेटा ये चैप्टर रॉन्ग नहीं है, ये खाली सब्जेक्ट और वर्ब तक एग्रीमेंट पढ़ाता है जो हम ऑलरेडी टेंस में देखे हैं। आज जो मैं कराऊंगी वो मैं subject verb agreement ही नहीं कराऊंगी, मैं आपको कराऊंगी सिंटेक्स। तो बेटा सिंटेक्स क्या है? तो जो मैंने अभी आपको कहा बेटा वो सिंटेक्स है। और वो मैंने कहा कि भाई जब मैंने कहा वी, तो बेटा वी जो है ये प्लूरल प्रोनाउन है। वी के साथ मैंने डू लगाया, डू भी प्लूरल वर्ब हो गया। वी के साथ चला आर, वर्क। अब देखो वी के अकॉर्डिंग are आया, तो subject verb agreement तो यहीं खत्म है। प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब, प्लूरल प्रोनाउन के साथ प्लूरल वर्ब। लेकिन we do our works, our work our self, तो we do our work ourselves देख रहे हो, यानी वी आर और आर सेल्व्स। ये क्या है बेटा? बेटा इसी को तो कहते हैं syntax. Syntax is the agreement among all the parts of speech. देखो नया बैच आ रहा है आठ तारीख को, ठीक है, एट को आएगा। समझ में आया मैंने क्या कहा आपको? आ जाओ, देखो इस पूरे को अगर कहोगे कि भाई ये पूरा को कैसे कहोगे आप, तो बेटा इसी को सिंटेक्स कहते हैं। और सिंटेक्स देखो क्या है, the rules that govern the ways in which words और elements combine to form a phrase, clause or a sentence is called syntax. तो बेटा सिंटेक्स वो रूल है जिसके तहत subject, verb, एडजेक्टिव, प्रोनाउन सब ऐसे बैलेंस्ड होते हैं, ऐसे लिखे जाते हैं कि वाक्य एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाया जा सके। यानी एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने के लिए जो ऑर्डर है जिसके तहत, जिस रूल के तहत गवर्न होके डिफरेंट पार्ट्स ऑफ स्पीच लगता है, उसी को सिंटेक्स कहते हैं। इसीलिए देखा जाए तो ये सिंटेक्स जो है बेटा, सिंटेक्स का मतलब ही होता है कि क्या subject verb agreement उसमें समा चुका है और बाकी भी सब कुछ एग्री करेगा, खाली सब्जेक्ट और वर्ब थोड़ी एग्री करेगा, राइट? समझ में आया? अब आते हैं, अगर सिंटेक्स की बात करें तो सबसे पहले पॉइंट वाइज अब हम चलेंगे और ये जरा देखो पहले क्या लिखा है, फिर मैं समझाती हूँ बेटा। मैं समझाती हूँ आपको बेटा, मेरे जैसा प्रोनाउंसिएशन आप नकल करने की कोशिश करो। जैसे मैंने कहा था ना कि अपनी मातृभाषा आपने माँ से सीखी और देखो कि बहुत सारा एक्सेंट प्रोनाउंसिएशन आप अपने घर वालों से पिक किए हो, तो english में मेरी नकल करोगे तो बेटा एक्सेंट प्रोनाउंसिएशन सही हो जाएगा, ठीक है? चलिए आ जाओ, सुनो ध्यान से, पहले एक बार रीड करो फिर मैं समझाती हूँ। एक वाक्य में वर्ब किसके अकॉर्डिंग चलता है बेटा? एक वाक्य में वर्ब चलता है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ओके, सब्जेक्ट कौन है? अरे भाई जो मुख्य व्यक्ति है, वस्तु है, जो भी मुख्य है जिसके लिए वर्ब आ रहा है। यानी अगर मैं कहूं कि वर्ब किसके लिए आ रहा है, तो भाई अगर मैं कहूं the quality of apples is good, are good, क्या लगाऊं? बोलोगे मैम आप एप्पल्स की बात नहीं कर रहे हो, आप क्वालिटी की बात कर रहे हो।
तो अब क्वालिटी की बात कर रहे हो, एप्पल्स की नहीं, एप्पल्स होता तब आर लगाते, क्वालिटी की बात करोगे तो इज लगाओगे ना, ठीक है। द गैलेक्सी ऑफ स्टार्स, बेटा द गैलेक्सी ऑफ स्टार्स किसके अकॉर्डिंग चले? हम गैलेक्सी के अकॉर्डिंग स्टार्स के अकॉर्डिंग? ऑफ कोर्स गैलेक्सी के अकॉर्डिंग चलेंगे बेटा, स्टार्स के अकॉर्डिंग नहीं चल सकते। क्यों? क्योंकि हम गैलेक्सी की बात कर रहे हैं, है ना। हर्ड ऑफ काउज किसकी बात कर रहे हो भाई? गायों की बात नहीं कर रहे हैं हम, उसके झुंड की बात कर रहे हैं। यानी verb follows the main subject. देखो ठीक है, <clears throat> क्या हो रहा है, चलो, verb follows the main subject. और ये बहुत आसान होगा याद रखना, क्योंकि आप सारे सेंटेंसेस में अभी जरा फोर को छोड़कर चलना। मैं सारे सेंटेंस में कहूंगी बेटा ये सब्जेक्ट कौन है मेन, आप कहोगे ma'am main subject the various consequences of, यानी विभिन्न नतीजे। किसके विभिन्न नतीजे? ऑफ द डिसीजन। डिसीजन का मतलब होता है बेटा निर्णय। Taken by the finance ministry, finance ministry के द्वारा जो निर्णय लिया गया उसके वेरियस कॉन्सिक्वेंसेस। आप कहोगे मैम कॉन्सिक्वेंसेस मेन सब्जेक्ट है। मैं कहूंगी बेटा अगर आप थोड़ा सा भी कंफ्यूज करो तो आप एक काम करना, ये जो ऑफ है ना वो देख लेना। अगर दो ऑफ होगा तो बेटा पहला वाला ऑफ देख लेना, यानी पहले से जो पहला ऑफ होगा वो देखना। इस ऑफ के पहले जो सब्जेक्ट होगा जनरली वही सब्जेक्ट होगा, ठीक है। ऑफ के पहले जो सब्जेक्ट होगा वही मेन सब्जेक्ट होगा। इसीलिए द वेरियस कॉन्सिक्वेंसेस, बेटा ये प्लूरल नाउन है, प्लूरल नाउन है। देखो आंसर आ गया, वर आएगा। ये कहना चाह रहा है, ध्यान से सुनना बेटा, कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा लिया गया जो डिसीजन था उसके वेरियस नतीजे ये नहीं फोरसी कर पाए। कौन? ब्यूरोक्रेट्स। फोरसी का मतलब होता है बेटा पहले से जान लेना, ठीक है। तो पहले से ये नहीं जान पाए कि भाई इसके विभिन्न नतीजे क्या होंगे। देखो <clears throat> यानी हम बोलेंगे कि भाई <clears throat> पूरा सेंटेंस समझने के बाद भी हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि भाई ऑफ देख लो और उसके पहले का नाउन उठा लो और पूरा देखो तो सब्जेक्ट में वर्ब कहाँ है, कंसीक्वेंसेस बता रहा है, प्लूरल नाउन है, प्लूरल वर्ब लगा दो।
अब सुनो, the introduction of job oriented courses in the self financing colleges. बेटा ऑफ के पहले देख रहे हो इंट्रोडक्शन, सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर नाउन है तो सिंगुलर वर्ब आएगा अट्रैक्ट्स। यानी जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज जो आए हैं सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेजेस में, यानी कि ऐसे कोर्सेज लागू किया है सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेजेस ने जिससे जॉब मिले, और इसका जो इंट्रोडक्शन है उसने अट्रैक्ट किया है मेनी स्टूडेंट्स, ठीक है, उसने अट्रैक्ट किया है बहुत सारे बच्चों को। देखो क्लियर। नेक्स्ट आओ, knowledge of at least two languages. बेटा टू लैंग्वेजेस की बात नहीं हो रही है, नॉलेज इज रिक्वायर्ड। देखो क्वेश्चन subject verb agreement में ऐसे ही आते हैं, नजदीक वाला सब्जेक्ट प्लूरल होगा, लेकिन मेन जो सब्जेक्ट होगा वो तो कहीं और है और वो दूर है, दूर से ही वो अपना काम कर जा रहा है, है ना। देखो ना, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप मेंटेन किए हुए। ऑफ के पहले जो नाउन है बेटा, ऑफ के पहले जो नाउन है उसके अकॉर्डिंग वर्ब आएगा। नेक्स्ट आओ, फोर्थ को छोड़कर, फोर्थ अभी नहीं करना, फिफ्थ को देखो, देखो बनाओ, बताओ क्या होगा जल्दी। <clears throat> सुनो ध्यान से बेटा, कह रहा है सारी परेशानियां, डिफिकल्टीज मतलब परेशानियां, वेक्सेशंस यानी जो चिंताएं होती है, एंग्जाइटीज, एंग्जाइटी का मतलब ही वही चिंता हुआ, यानी ये सारे जो परेशानी, चिंता, कंफ्यूजन है, उन सबसे उत्पन्न हुआ जो स्ट्रेन था, स्ट्रेन मतलब तनाव, वो बहुत ज्यादा था और इतना ज्यादा था कि वो इसको बेयर नहीं कर पाया। सब लोग इस लगा रहे हैं, क्यों? क्योंकि उन्होंने सोचा अरे स्ट्रेन है, स्ट्रेन के अकॉर्डिंग चलेंगे तो सिंगुलर है तो इज होगा। बेटा आगे देखो, ही कुड बेयर, बेटा कुड यानी वर्ब का सेकेंड फॉर्म है और ये एक कोई बताया जा रहा, ठीक है, बताया जा रहा है पुरानी बात, हो सकता है उसने सुसाइड कर लिया हो, हो सकता है उसका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया हो। क्यों? क्योंकि कह रहा है कि वो बर्दाश्त कर पाता उससे ज्यादा था, यानी इज नहीं वॉज होगा। पास्ट टेंस की बात है।
ठीक है, बोलो कोई प्रॉब्लम यहां तक? आ जाओ। ये पहला जो मैंने आपको सिखाया, आप आते हैं fourth number, a variety of. बेटा ये दो पॉइंट याद रखना, अ वेराइटी ऑफ और अ नंबर ऑफ। कॉपी किताब लेके बैठे हो ना, अ वेराइटी ऑफ क्या लिखा है? प्लेजेंट आइटम्स, यानी a number of boys, a variety of pleasant items, बेटा plural noun. A variety of और अ नंबर ऑफ के साथ बेटा प्लूरल नाउन है, लेकिन याद रखना अ वेराइटी ऑफ मतलब विभिन्न, भिन्न भिन्न। सुनो ध्यान से बेटा, ये भिन्न भिन्न है, अट्रैक्ट्स को अट्रैक्ट्स मत कर दो, अट्रैक्ट ही रहेगा। भिन्न भिन्न है, भिन्न भिन्न है तो प्लूरल वर्ब ही रहेगा, इसलिए ये नो एरर। ओके, अब चलो नेक्स्ट सुनो ध्यान से बेटा, फिर से एक और पॉइंट लिख दूं, वो ये पॉइंट है कि बेटा the variety of, a variety of नहीं कहा मैंने, द वेराइटी ऑफ, दूसरा the number of, the variety of and the number of के साथ क्या लगाएंगे बेटा? प्लूरल नाउन ही लगाएंगे। पूछोगे कि फिर पढ़ा क्यों रहे हो आप अलग से, इसलिए पढ़ा रही हूं कि बेटा प्लूरल नाउन तो लगेगा लेकिन सिंगुलर वर्ब लगेगा। ये दो अलग-अलग पॉइंट है, ध्यान रखना। मैंने अ वेराइटी ऑफ सिखाना है, वही मैं बता रही हूं आपको। A variety of pleasant items attract plural verb. The variety of pleasant items is unique. The variety, क्योंकि उसकी वैरायटी की बात हो रही है। यानी आपको ये स्ट्रक्चर याद रखना, a variety of plural noun plural verb, the variety of plural noun singular verb, a number of कई, जैसे मैं कहूंगी a number of boys have come, फिर पूछोगे कितने थे, मैं कहूंगी the number of boys was 5000। समझ में आया? A number of boys have come, बेटा प्लूरल का प्लूरल वर्ब, लेकिन यहां पे प्लूरल का singular verb. Clear? English, spoken english के कौन सा बुक ले बेटा? spoken english के लिए स्पोकन का बुक लेना आप, कम ये वॉल्यूम 1 वगैरह मत ले लेना, ठीक है। स्पोकन के लिए बेटा आप ये बुक लेना, ये वाला।
ठीक है। अगर आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आ रहा है ना बैच वगैरह परचेज करने में या कोई डिलीवरी वगैरह में, तो आप इसमें व्हाट्सएप कर दो। चलो हो गया। इसीलिए फोर्थ अ वैरायटी है, a variety of plural noun and plural verb, बिल्कुल सही है। देखो आगे बढ़े, आ जाओ बेटा। वॉल्यूम वन पेड कोर्स हो गया है, आप इसलिए कह रहे हैं पढ़ते चले जाओ अब। चलो नेक्स्ट पॉइंट आओ, जरा इस पॉइंट को रीड करो और फिर क्वेश्चन करो। बेटा न्यू क्वेश्चन सारा हमने, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाते जा रही हूं, कम से कम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो देखो आप। चलो देखो, the verb may be far away from its subject. बेटा कोई वर्ब अपने सब्जेक्ट से बहुत दूर हो सकता है, कोई भी सब्जेक्ट अपने वर्ब से दूर हो सकता है। Do not forget to check if the verb agrees to its subject. आप ये देखो पहले ध्यान से कि कौन सा सब्जेक्ट मेन है और वो वर्ब कौन सा है जो उसके अनुसार प्रयुक्त होगा। जैसे पहले आओ, flowers that are just picked, flowers जो फूल है जो अभी अभी तोड़े गए हैं, बिगिंस नहीं होगा बेटा, बिगिन होगा। क्यों? क्योंकि फ्लावर्स प्लूरल नाउन है, इसके साथ प्लूरल वर्ब आएगा ना। बिगिन टू रॉट, रॉट मतलब होता है सड़ना। पंद्रह सेकेंड में ही सड़ना शुरू हो जाते हैं। तभी तो कहते हैं यार फ्लावर्स को क्यों तोड़ रहे हो, है ना। देखो पंद्रह सेकेंड में ही सड़ना शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट आओ, most of the members at the meeting felt, अधिकांश मेंबर्स ने ये फील किया जो मीटिंग में मौजूद थे, that the group appointed to investigate the case, जो ग्रुप को अपॉइंट किया गया था केस का जांच करने के लिए, वर नॉट कॉम्पिटेंट, वो सक्षम नहीं था। तो कौन सक्षम नहीं था भाई? ग्रुप सक्षम नहीं था। तो ग्रुप सक्षम नहीं था तो ग्रुप के साथ तो वॉस आएगा ना। देख रहे हो कितना दूर है अपने वर्ब से और कितना कंफ्यूजिंग है, देख लो, है ना। <clears throat> नहीं, कॉम्पिटेंट का मतलब होता है सक्षम, अपने जॉब को एफिशिएंटली करने में सक्षम नहीं थे। Organising world cup matches in England, बेटा वर्ल्ड कप का मैचेस अगर आप इंग्लैंड में ऑर्गेनाइज करते हो तो इसका ऑर्गेनाइज करने का तात्पर्य ये है बेटा, इंप्लाई नहीं होगा, इंप्लाइज होगा। ये तात्पर्य है that rains can be a constant threat, कि बारिश एक लगातार, कांस्टेंट मतलब लगातार, थ्रेट बना रहेगा। यानी वर्ल्ड कप मैचेस इंग्लैंड में ऑर्गेनाइज करने का तात्पर्य ये है, यानी इंप्लाइज, देखो इंप्लाई का मतलब तात्पर्य होना, ठीक है। बताओ 28 में कंफ्यूजिंग, देखो ये जरा सा देख लो एक बार, चेक करो क्या है, <clears throat> समझ में आया? देखो तो आ जाओ नेक्स्ट। कुछ हमारी बात होती है कि भाई सब्जेक्ट के बाद वर्ब लगाओ, बेटा सब्जेक्ट के पहले भी तो वर्ब आ सकता है। आप कह रहे हो सब्जेक्ट के बाद वर्ब लगाओ, मैं कहूँगी भाई सब्जेक्ट के वर्ब भी तो पहले भी तो आ सकता है। कब? याद रखना बेटा सब्जेक्ट के बाद रहता है वर्ब। अगर सब्जेक्ट के पहले वर्ब लगाओगे तो ये ऐसे मुड़ जाएगा, इसी को तो कहते हैं इन्वर्जन, है ना। इन्वर्जन क्या है बेटा, सब्जेक्ट के बाद वर्ब होता है नॉर्मल। अगर मैं इसको ऐसे कर दूँ तो वर्ब आ गया सब्जेक्ट के पहले, बेटा इसी को तो कहते हैं इन्वर्जन। अगर फिजिक्स के स्टूडेंट हो तो ज्यादा अच्छे से समझ सकते हो कि आप दाहिना हाथ उठाते हो तो कैमरा में देखते हो मेरा बायां हाथ दिख रहा है, क्योंकि वो मेरे फीचर को ऐसे इन्वर्ट कर रहा है, लैटरली इन्वर्ट कर रहा है, इन्वर्जन। यहाँ पे इन्वर्जन में भी तो सब्जेक्ट और वर्ब का ध्यान रखना है, है ना। थोड़ा सा ऊपर करो। एसनेक टूल्स, बेटा अभी से अगर आप जान लगा दोगे तो आपको क्या लगता है नहीं निकलेगा? निकलेगा और आराम से निकलेगा। समझ में आ रहा है? जान तो लगाओ बेटा, हाँ फिर समझ में आ गया? <clears throat> आपके द्वारा भेजे गए स्टोरी अच्छे से समझ में आती है बेटा। अब थोड़ा सा आप न्यूज़पेपर रीडिंग शुरू कर दो और आप उसमें बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे वर्ड्स में फंसोगे, उसका मीनिंग भी देखो। पहले शुरुआत करोगे टाइम्स ऑफ इंडिया से। अगर spoken english by neetu singh में जो मैं स्टोरीज भेजती हूँ वो आपको समझ में आता है तो बेटा उसके बाद आप सीधा का सीधा टाइम्स ऑफ इंडिया न्यूज़पेपर पढ़ोगे।
<clears throat> मेरा नया ऑनलाइन बैच आ गया, आ जाएगा बेटा आठ तारीख को, देख लिया। Along the northern frontier of India, बेटा नॉर्दर्न फ्रंटियर भारत के नॉर्थ के तरफ, इज द हिमालयास, नहीं भाई हिमालयास है भारत के नॉर्थ के तरफ बेटा, ये प्लूरल नाउन है <clears throat> क्योंकि हिमालयास क्या है, श्रृंखलाएं हैं, उसके साथ इज नहीं आर आएगा। और देखो ये सब्जेक्ट के पहले वर्ब आ रहा है, है ना, जब सब्जेक्ट के पहले वर्ब आता है तो बेटा इन्वर्जन है। 2023 का एडिशन बेटा बस हमको लगता है पांच सात दिन के अंदर बाजार में आ जाएगा। The tiger is not the only cause of concern. Tiger ही सिर्फ चिंता का विषय नहीं है। There is hyenas too. बेटा हाइनास मतलब होता है लकड़बग्घे, बेटा लकड़बग्घे प्लूरल नाउन है, इज नहीं आर आएगा। सब्जेक्ट के पहले वर्ब आ रहा है, लेकिन वर्ब जिसके लिए आ रहा है बेटा आगे पीछे जहां आए कोई फर्क नहीं पड़ता <clears throat> है ना। Next, 20 miles beyond the LOC, line of control के 20 मील दूर, was seen a few terrorists. बेटा अ फ्यू टेररिस्ट्स प्लूरल है तो was seen नहीं वर सीन होगा। देखो ठीक है ना, यानी सब्जेक्ट के पहले वर्ब है। जस्ट आउटसाइड माय हाउस, मेरे घर के ठीक बाहर, a playground for school, for school boys and girls. बेटा स्कूल बॉयज एंड गर्ल्स के लिए एक प्लेग्राउंड है, सब्जेक्ट एक प्लेग्राउंड है, बॉयज एंड गर्ल्स नहीं है। देखो समझ में आया, इसीलिए आर अ प्लेग्राउंड गलत है। ये आपका subject verb agreement है बेटा। देखो बेटा इसमें सारे एग्जाम्स कवर्ड है, सारे एग्जाम्स कवर्ड है, और मैंने चुन के क्वेश्चन ऐसे लाई हूं ताकि उसमें आपको बेस्ट मैं बता सकूं क्या है। अब नेक्स्ट में आओ और यहां से आपका नेक्स्ट पॉइंट शुरू होता है। देखिए प्रैक्टिस के लिए कौन सा बुक बेटा, अ, मैंने, अ, 2022 का जो पूरा कंप्लीट सेट था 44 सेट्स वो निकाल चुकी हूँ। सीएचएसएल का जो 36 सेट हुआ है बस वो मुझे लगता है 10 दिन में आ जाएगा, ठीक है। और सब में english बेटा बिल्कुल मैं करके देती हूँ, इसीलिए आपको english में प्रॉब्लम नहीं होगा।
प्रीति, मैंने स्टोरी का क्लास नहीं लिया बेटा, spoken english by neetu singh एक टेलीग्राम में चैनल है, आप उसको ज्वाइन करोगे, उसमें मैं स्टोरीज भेजते रहती हूँ। देखो नहीं, इन्वर्जन एक्टिव एंड पैसिव दोनों हो सकता है श्वेता। अच्छा दृष्टि अग्रवाल, देखो नेक्स्ट क्लास है ना, ब्लैक बैकग्राउंड देखो करवाने का। आ जाओ नेक्स्ट। सुनो बेटा, जब दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ते हैं तो प्लूरल वर्ब आता है। बोलोगे ये कौन सी नई बात है, ये तो हम जानते ही हैं। राम एंड श्याम भाई दो लोग हैं, तो दो लोगों के साथ प्लूरल वर्ब लगाओ। ब्रेड एंड बटर बेटा दो चीजें हैं, तो are sold in this grocery shop, इस दुकान में मिलते हैं। <laughs> ये प्रिया रंजन बात क्या है ना, ये माइक ही ऐसा है, वो मैं वो वाला माइक नहीं लगा पाती हूँ, तो इसीलिए इसमें क्या है ना, मेरे सांस की आवाज भी आ जाती है, क्योंकि बहुत ज्यादा ऐसा माइक है ना कि दूर का भी आवाज पकड़ता है। ब्रेड एंड बटर इस दुकान में मिलते हैं। बेटा ब्रेड बाहर रखा रहता है, बटर फ्रिज के अंदर रहता है। लेकिन अगर मैं कहूं कि भाई ब्रेड एंड बटर रोज ब्रेकफास्ट में मैं खाती हूं, तो ब्रेड एंड बटर बेटा मिल के एक डिश हो गया। अगर वो डिश है तो सिंगुलर वर्ब लेगा। देखो तो बोलोगे भाई क्वेश्चन कौन सा आएगा? क्वेश्चन ये नहीं आएगा, इतना तो आपको आना चाहिए, ये तो टेंस का क्वेश्चन है। Subject verb agreement में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। क्या है ये? वो ये है, अगर दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ोगे, अगर दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ोगे और वो एक ही व्यक्ति, एक ही वस्तु, एक ही आइडिया, सब जो भी चीजें वो एक ही है, उसी को डिनोट करे। <clears throat> जैसे मान लो अगर मैं ये कहूं कि आप मुझे अपना टीचर और अपना दोस्त दोनों मानो, तो आप कहोगे क्या? My friend and teacher has arrived, है ना। जैसे मैं आऊंगी कहोगे आप क्या? माय टीचर एंड फ्रेंड। बेटा एक ही तो हूं, आपने टीचर भी बना लिया, आपने फ्रेंड भी बना लिया। आप कहोगे आप ही मैम मेरे गाइड हो, आप ही मेरे मेंटोर हो, तो क्या कहोगे? My teacher comma guide comma mentor and friend. कितने लोग हैं? कहोगे मैम आप अकेले हो, तो फिर कहोगे हैज अराइव्ड। क्यों? क्योंकि आपने चार चार नाउन से सिर्फ मुझे संबोधित किया है। मतलब जब विभिन्न नाउन से हम एक ही व्यक्ति, एक ही वस्तु, एक ही आइडिया को डिनोट करते हैं ना, तो हम सिंगुलर वर्ब लगाते हैं। देखो और यहां से आपको वो क्वेश्चंस मिलेंगे। देखो बेटा, द हिंदू न्यूज़पेपर थोड़ा डिफिकल्ट है, अगर आपको समझ में आता है तो पढ़ो, तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, लेकिन हिंदू न्यूज़पेपर थोड़ा डिफिकल्ट है बेटा, पढ़ना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है हिंदी न्यूज़पेपर समझना, खासकर उन बच्चों को जिनका भी बेसिक कमजोर है और अभी अभी वो सीख रहे हैं। सेंटेंस में कैसे पता चलेगा कि एक ही व्यक्ति की बात है बेटा, वही तो सिखा रही हूँ। Slow and steady wins the race. देखो सिंगुलर वर्ब आया, वर्ब में एस ई एस लगाते हैं तो विंस होता है ना, है ना। सुनो, स्लो एंड स्टेडी विंस। जब से कछुआ और खरगोश की कहानी बनी है ना बेटा, ये एक ही आइडिया डिनोट कर रहा है, जबकि ये स्लो है और ये स्टेडी मतलब लगातार। तो स्लो एंड स्टेडी ये दो है एडजेक्टिव, लेकिन आइडिया तो एक ही है कि निरंतर काम करते रहो। स्लो धीरे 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 धीरे, जो आप लोग सोचते हो ना जल्दी करे, नहीं होता बेटा। रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ो, अगर रोज आप थोड़ा थोड़ा पढ़ोगे तो आपका सिलेक्शन तो होगा ही, है ना। Slow and steady wins the race. मैंने अभी क्या कहा था, मुझे आपने चार नाम से संबोधित किया। देखो यहाँ पे तीन नाम से एक ही व्यक्ति को संबोधित किया जा रहा है। Friend, philosopher and guide has come, है ना। फिश एंड चिप्स, जैसे अभी किसी ने लिखा राजमा चावल, बेटा मैंने रिएक्ट नहीं किया, पता क्यों? हम्म, यूपी एस्पिरेंट, मेरे से बात करनी बेटा, व्हाट्सएप कर दो ना double eight six zero double three triple zero three पे। सुनो ध्यान से, फिश एंड चिप्स, आपने राजमा चावल कहा, मैंने ब्रेड एंड बटर कहा। बेटा ना ब्रेड एंड बटर आएगा ना राजमा चावल आएगा। क्यों? क्योंकि उनको पता है, इतना तो सबको पता है। देखो ये क्या है, ये दोनों मिलके सिर्फ एक ही डिश को संबोधित कर रहा है बेटा। तो फिश एंड चिप्स ऐसा डिश देगा जो आप नहीं जानते हो, अमीरों के चोचले, है ना। फिश एंड चिप्स के साथ सिंगुलर वर्ब है। देखो क्यों? क्योंकि एक ही डिश है। ध्यान से देखो, क्लियर? समझ में आया? स्टोरी कहाँ भेजती हो बेटा? आप लोग को कई बार बताया है, spoken english by neetu singh. अगर इसको आप रोज रीड करोगे ना तो आपका क्लोज्ड सेंटेंस अरेंजमेंट और पैसेज तीनों पे अच्छी पकड़ हो जाएगी, क्योंकि आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट आओ, The sum and substance of this poem, बेटा सम एंड सब्सटेंस का मतलब क्या है? इसका मतलब है निचोड़, जो कहते हैं ना सार। इस पोएम का सार क्या है बेटा? ये एक ही है, ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, एंड लगा है तो क्या हुआ? तो ऑफ दिस पोएम इज बिल्कुल सही है, नो एरर। देखो अब सुनो, <clears throat> जैसे मैं कहती हूं सम एंड सब्सटेंस बेटा सार है, स्लो एंड स्टेडी बेटा एक ही आइडिया है। तो क्वेश्चन उठता है मैम सार है एक ही आइडिया, हम कहां से जानेंगे? तो एक काम करें, हम्म, एक काम करते हैं, ये पूरा कंप्लीट सोलह रट्टा मार लेते हैं, क्योंकि इससे कई क्वेश्चंस आते हैं। देखो पांच बिल्कुल सही है। अच्छा ये मैंने कराया ही नहीं आपको, ओके सुनो, चार और पांच में बेटा two and two make four बिल्कुल सही है, मेक्स मत कर देना। क्यों? क्योंकि सुनो बेटा, मैंने कहा एक ही व्यक्ति है, यही फ्रेंड है, यही फिलोसफर है और यही गाइड है, तीनों एक ही व्यक्ति है, तो हैस आया। लेकिन बेटा इसमें देखो two and two, two and two, two ये है, अब फिर इसी को नहीं जोड़ रही हूं बेटा, फिर से और टू, यानी ये अलग अलग है, तो मेक फोर बिल्कुल सही है। और ये कह रहा है टाइम एंड टाइड, बेटा टाइम और टाइड, समय और ज्वार, ये दो चीजें जो किसी के इंतजार नहीं करती, यानी वेट बिल्कुल सही है। kd live ऐप डाउनलोड कर लिया, परचेज नहीं हो रहा है बेटा, आप मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर दो, double eight six zero double three triple zero three, मैं देख लूंगी, ठीक है। टाइम एंड टाइड वेट, मतलब क्या कहा मैंने कि ये दो है जो किसी का इंतजार नहीं करते, तो वेट आया, क्योंकि दो चीजें हैं बेटा। लेकिन फिर से तुम्हें बता दूं मैं, जब ये दो है और एंड से जुड़ा है तो बेटा प्लूरल वर्ब तो आएगा, राइट। तो इससे क्वेश्चन थोड़ी पूछेगा यार, दो है एंड से जुड़ा है लेकिन सिंगुलर वर्ब आएगा, यहां से क्वेश्चन पूछेगा, है ना। टाइम एंड टाइड वेट्स नहीं होगा, बिल्कुल नहीं। टाइम एंड टाइड वेट लगाओ, क्योंकि दो अलग अलग चीजें। हाँ ये जरूर मैं कह सकती हूं कि बेटा ये जो दो है ना, दो ऐसे प्रोवर्ब्स हैं जो बहुत बार पूछे गए नहीं हैं, टीचरों ने डिस्कस किया बहुत बार, और इसके कारण इसमें जो टीचर्स है या जो ग्रामेरियंस है इसमें हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। मेरा कहना है इसमें कंफ्यूजन की कोई बात ही नहीं है, क्योंकि दो के बाद हम दो और लेंगे तब फोर होगा, हम इसी दो को फिर से दो नहीं कर रहे हैं। और टाइम एंड टाइड ये दो अलग चीजें हैं, ये दो चीजें दुनिया में किसी का इंतजार नहीं करती, है ना।
इस प्लेटफॉर्म पे आप लोग तभी आओगे जब पढ़ना हो तो, ठीक है। लाइन मारने के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, मेरे प्लेटफॉर्म पे लाइन मारोगे बेटा चप्पल से मुंह रंग दूंगी। अपने बेटे का भी रंगती हूँ, तुम लोग का भी रंग दूंगी। वो भी बेचारा बहुत परेशान रहता है कि मम्मी को कैसे पता चल जाता है बहुत कुछ। बेटा तुम लोग के रग रग से वाकिफ हो, तुम लोग अंदर से है ना, ऑल मेन आर सेम, सबकी एक ही फितरत होती है। जहां देखा लड़की वहीं लाइन मारने लगते हो। अरे बेटा तुम्हारे लिए तेरी मम्मी बहुत अच्छी सी ढूंढ के ला देगी, पहले कुछ बन तो जाओ। घर के बाहर लड़की के बाप की लाइन लगेगी, समझे? समझ में आ रहा है ना? जो तुम्हें ब्लॉक कर रही है ना, कल उसका बाप आके तुम्हारे दरवाजे पे खड़ा होगा कि मेरी बेटी से शादी कर लो। बेटा उस लायक बनो ना सबसे पहले। हम्म, छी छोरा कहीं का, छी। चलो, बहुत सारे ऐसे पेयर्स हैं जो सिंगुलर वर्ब लेते हैं। कौन कौन सा देखो, लाइम एंड सोडा। बेटा लाइम और सोडा मिला के पीते हैं, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं विस्की एंड सोडा, है ना। यानी कि जो भी चीजें मिलके एक ड्रिंक हो गया बेटा। नेक्स्ट, सम एंड सब्सटेंस, जो अभी कहा था निचोड़ सार, है ना। पार्ट एंड पार्सल, अभिन्न अंग, जैसे कहते हैं दुख तकलीफ, क्यों परेशान हो रहे हो, part and parcel of life है, है ना। फन एंड फ्लोरिक होता है ये, फ्रोलिक नहीं, फ्रॉलिक, फ्लोरिक, ठीक है। हम्म, एक सेकेंड बेटा, F R O L I C, F R O, ठीक है मैंने कर दिया था, ठीक, F R O L I C, frolic, ठीक है। हम्म, ऑल गर्ल्स आर सेम नहीं बेटा, तुम लोग होते हैं उसे। फन एंड फ्लोरिक मतलब हो गया मजे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, बेटा साइंस एंड टेक्नोलॉजी का मतलब हो गया एक ही सब्जेक्ट है। फ्रॉलिक ठीक है बेटा, F R O L I C था, बिल्कुल सही है। आर्ट एंड कल्चर बेटा एक है, क्या ये एक सब्जेक्ट है। ट्रेड एंड कॉमर्स बेटा मिलके एक ही सब्जेक्ट है। साइंस पढ़ोगे तो टेक्नोलॉजी पढ़ोगे ही। अगर आप आर्ट्स लेते हो तो देखते हो विभिन्न काल के कल्चर पढ़ते ही हो, है ना। पीस एंड हार्मनी, शांति होती है तो बेटा सहिष्णुता होती ही है। इसे कहते हैं भाई शांति रखो तो भाई आप प्रॉस्पेरिटी भी पाओगे, पीस एंड प्रॉस्पेरिटी, ठीक है। डिस्ट्रक्शन एंड डिवास्टेशन बेटा ये देखो सेम है, नाउन है दोनों, और दोनों सेम सिमिलर मीनिंग दे रहा है। जब आपकी प्रतिष्ठा बढ़ती है तो चारों तरफ आपकी ख्याति बढ़ती है, तो वही ऑनर एंड ग्लोरी देखो।
अगर आप पावरफुल पोस्ट पे होते हो तो आप इन्फ्लुएंस कर सकते हो। इसे देखते हो बड़े-बड़े जो पावरफुल पोस्ट में होते हैं, एक बार अंदर जाते हैं ना तो तीन महीने से पहले नहीं निकलते हैं, क्योंकि वो पावर इन्फ्लुएंस है उनके पास, है ना। तांगा, english में टोंगा भी कहते हैं बेटा, लेकिन हॉर्स एंड कैरेज एक्चुअली है। स्लो एंड स्टेडी बता चुकी आपको। एब एंड फ्लो, ज्वार भाटा, एब फ्लो, एब फ्लो। देखो ड्रिंकिंग एंड ड्राइविंग, समझ में आ रहा है? ड्रिंकिंग एंड ड्राइविंग, इसका मतलब है ड्रिंकिंग भी इलीगल नहीं है, ड्राइविंग भी इलीगल नहीं है, लेकिन दोनों मिला के करोगे वो तो इलीगल है ना। हाँ <clears throat> क्लियर बेटा? ये पूरे कंप्लीट पेयर्स देख लो, ये पूरे कंप्लीट पेयर्स देख लो, इनके साथ हमेशा हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगा। चलो ये आप समझ सकते हो कि कुछ और चीजें हैं जिसके साथ नहीं आता, उसको पढ़ने की भी जरूरत नहीं। जानते हो मैंने लिख दिया है लेकिन पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन जहां से आता है वो इंपॉर्टेंट है। चलो तीन चार पांच और छह करो तो फटाफट। <laughs> बताओ जल्दी करो। मैम आप जितना बोली इसमें लड़कियों को बहुत मजा आया, देखिए किस तरह से हंस रही है दांत निकाल कर, ट्रिकी, और उनको देख के तुम लोग भी खुश हो रहे हो। हाँ तुम लोग भी बहुत खुश हो उनको देखकर, चलो अच्छी बात है। देखो आजा, द एब एंड फ्लो, बेटा अभी बताया था ना आपको, एब एंड फ्लो, इसके साथ सिंगुलर वर्ब is होगा। टाइम एंड टाइड, अभी कहा था आपको वेट होता है, वेट्स नहीं होता। ड्रिंकिंग एंड ड्राइविंग, बेटा शराब पीना और गाड़ी चलाना अलग अलग कानूनी जुर्म नहीं है, एक साथ करोगे तो कानूनी जुर्म है। शॉर्ट स्टोरीज एंड पोएम्स, ये सारा प्लूरल है भाई, अपियर्स नहीं होगा, अपियर होगा। देखो राइट, देखो देखो, बताओ कोई प्रॉब्लम है तो समझ में आ गया? ये रहा पूरा आंसर भी आपका।
अब आओ, ये जो पॉइंट है ये मैं आपको समझाने के लिए यहां आ जाती हूं, वन से लेकर फाइव तक में। <clears throat> सुनो, थोड़ी देर पहले एक स्टूडेंट पूछ रहा था कि मैम हमें कैसे पता चलेगा कि एक ही व्यक्ति है। जैसे मैंने कहा ना, my friend philosopher and guide, उसने बोला मैम हमें कैसे पता चलेगा कि एक ही व्यक्ति है। बेटा एक ही व्यक्ति है कैसे पता चलेगा वो मैं बता दूं आपको, और वो है, देखो ध्यान से, वो है ये आर्टिकल जो बताएगा कि एक ही व्यक्ति है कि कई व्यक्ति है। बेटा a hot and a cold spring, यानी यहाँ पे दो स्प्रिंग है, एक हॉट है और एक कोल्ड है, तो यहाँ पे वॉज नहीं वर आएगा, यानी प्लूरल वर्ब आएगा। नेक्स्ट सुनना, द आर्टिस्ट एंड राइटर, बेटा राइटर के आगे आर्टिकल नहीं आया, सिर्फ आर्टिकल आया है राइटर के आगे। बेटा इसका मतलब है वही आर्टिस्ट राइटर था, वो आर्टिस्ट भी था वो राइटर भी था। जब एक आर्टिकल है यानी एक सब्जेक्ट है, यानी सिंगुलर वर्ब है। जब दो आर्टिकल है यानी दो सब्जेक्ट है, यानी प्लूरल वर्ब है। देखो द आर्टिस्ट एंड राइटर, ये बिल्कुल सही है, हैज डाइड, देखो ठीक है। नेक्स्ट सुनो, the secretary and the principal, the है दो बार, यानी ये अलग ये अलग, दो लोग हैं। अब दो लोग हैं तो आर अटेंडिंग बिल्कुल सही लग रहा है, कहीं से मुझे महसूस नहीं हो रहा है कि ये एक ही व्यक्ति है। कह रहा है सेक्रेटरी और प्रिंसिपल अटेंड कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल मीटिंग, कहां पे? कलेक्ट्रेट में। प्लूरल वर्ब, नो एरर, देखो कोई एरर नहीं है। हम्म, कभी तुम लोग के साइड से भी बोला करूं? चलो बोल दूंगी, पहले कुछ ऐसा काम करके तो दिखाओ जो अच्छा लगे मुझे। चलो आ जाओ। द प्रिंसिपल, बेटा प्रिंसिपल एक ही है, प्रधानाचार्य ये एक व्यक्ति है। और जब आप नाउन पढ़ोगे तो पढ़ोगे स्टाफ, प्लूरल नाउन है। प्लूरल नाउन और एक प्रिंसिपल मिलके दो से अधिक तो हो ही गए ना, तो आर बिल्कुल सही है, देखो है ना। अब आप मुझे फिफ्थ का आंसर बताओगे जल्दी। <clears throat> बेटा वीओडी लेना है तो आप चले जाओ ना kd live में, वहां वीओडी थर्टी देख लो, क्लोज टेस्ट बेटा अभी तुरंत नहीं ना करा सकते हैं, मेरे पास एक ही टाइम है, और इस टाइम जब मैं जिस दिन वॉल्यूम वन लेके आ जाती हूँ, आप लोग को फीलिंग आती है भाई गोल्डन रूल्स नहीं लाई मैम, और मैम कुछ नहीं कर रही है, और मैम कह के छोड़ देती है, तो फिर आप लोग वो चेक नहीं करते हो ना कि भाई मैं एक्स्ट्रा भी कुछ एफर्ट दे रही हूँ और कुछ अलग चीज़ भी दे रही हूँ, तो इसीलिए गोल्डन रूल्स ही ज़्यादा कराती हूँ। बोलो, आप सुनो ध्यान से, सब लोग इस लिख रहे हैं, किसी को कोई मीनिंग से पता पता नहीं चला किसी को। हाँ सुनो बेटा, द ट्रस्टी एंड प्रिंसिपल, इसका मतलब एक ही है। एट लॉगर हेड्स, ऐसा याद रखना, मतलब भिड़े रहते हैं, भिड़े हुए बेटा, भिड़े होके किससे? किसी दूसरे व्यक्ति से ना, अपने से थोड़े भिड़ोगे, है ना। इसका मतलब है ट्रस्टी जो है ना वो प्रिंसिपल से भिड़ा रहता है। द प्रिंसिपल करो, क्योंकि आप मीनिंग तो समझो बेटा। मीनिंग कह रहा है कि ट्रस्टी और प्रिंसिपल एक दूसरे से भिड़े रहते हैं, तो जब भिड़े रहते हो तो दो लोग भिड़े रहते हो ना। हाँ बताओ तो, समझ में आया? <clears throat> ये हमारा नाइन नंबर पेज है और ये टेंथ नंबर का ये पोर्शन आपको करने की जरूरत नहीं है, यहां से कभी कोई क्वेश्चन नहीं आता। अब यहां पर आ जाइए सीधा, ये देखो, ये ध्यान से समझना <clears throat> यहां से बेटा मैं आपको बिल्कुल निचोड़ के पढ़ा दे रही हूँ, और मैं ऐसा पढ़ा दे रही हूँ आपको कि एग्जामिनेशन ओरिएंटेड पढ़ा रही हूँ ताकि समझ जाओ। इसको भी कर लोगे ना, दस में से नौ सवाल आराम से होगा। स्टाफ से पहले आर्टिकल द क्यों आया? क्योंकि बेटा स्टाफ और प्रिंसिपल दोनों अलग थे। अच्छा, स्टाफ के पहले आर्टिकल द नहीं लगाया क्या मैंने? हम्म, हाँ वेटिंग, हाँ स्टाफ के आगे द लगाओ क्योंकि ये अलग है, नो एरर नहीं था ये। स्टाफ के आगे आर्टिकल द लगाओ क्योंकि स्टाफ अलग है। सुनो, दो सब्जेक्ट को बेटा with, along with, together with, and not, like, unlike, nothing but, as well as, accompanied by, except but, besides, rather than, in addition to से अगर जोड़ोगे तो बेटा वर्ब पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलता है। एमटीएस का एग्जाम है दस मई को बेटा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर खाली करते रहो। देखो क्या कहा मैंने, दो सब्जेक्ट को अब मैं उसमें से निचोड़ बता दूं जहां से ज्यादा क्वेश्चन आता है। With, along with and together with, as well as accompanied by और इन एडिशन टू। इन छह से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है, देखो। और अगर इनसे आप दो सब्जेक्ट को जोड़ोगे तो बेटा वर्ब पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगा, ठीक है, पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब आएगा। चलो फटाफट ये क्वेश्चंस कर दो, वन से लेकर फाइव तक जल्दी से। आईआईएम, एमबीए और एसएससी में कौन बेहतर है? बेटा वो आपके चॉइस पर निर्भर करता है, ठीक है। <clears throat> आईआईएम में एडमिशन बहुत मुश्किल है बेटा, ठीक है। क्लास नोट्स चाहिए केडी पब्लिकेशन, बेटा आप kdpublication.com में जाओ, वहां पे सब मिल जाएगा, ठीक है। हम्म, चलो आगे जल्दी जल्दी करते जाओ। तो बेटा हमारा लखनऊ में कोई भी सेंटर नहीं था, हमने बहुत पहले से आप लोग को बताया था, ठीक है। हमारा कोई भी सेंटर इलाहाबाद में नहीं है। इन लोगों के खिलाफ अभी तक मैं यहाँ पर कई नोटिस भेज चुकी हूँ। हमारा कोई भी सेंटर बुलंदशहर में नहीं है, हमारा कोई भी सेंटर कोटा में नहीं है। ये सारे ऐसे लोग हैं जो 2019 में हमारे से फ्रेंचाइजी की बातें कर रहे थे और 2020 में लॉकडाउन आ गया और उसके बाद से इन लोगों ने हमें कोई कांटेक्ट नहीं किया है। हमारे तरफ से किसी को भी अथॉरिटी नहीं मिली है, चाहे लखनऊ हो, चाहे इलाहाबाद हो, चाहे बुलंदशहर हो और चाहे आपका आ, आ, ये कोटा हो, इनको हमने कोई परमिशन नहीं दिया है खोलने का, क्योंकि 2019 के बाद जब लॉकडाउन आया है उसके बाद से इन लोगों ने मुझसे कोई परमिशन नहीं मांगा है। याद रखिएगा, kd campus का सेंटर सिर्फ दिल्ली में है, जयपुर में है, पटना में है और रोहतक में है, ठीक है। पूरा मिला के हमारे अराउंड नाइन टू टेन सेंटर्स सभी है, पांच छह सेंटर्स आपके दिल्ली में चल रहे हैं। इसके अलावा हमारा कोई भी सेंटर कहीं पर नहीं है। अगर आप कहीं देखते हो तो फर्जी है, ठीक है, हमने उनको कोई अथॉरिटी नहीं दिया हुआ है। हाँ, ये जरूर है कि उनको अच्छे से पता है कि वहां से बैठे बैठे नोटिस देगी। और बात क्या है बेटा कि इन लोगों के पीछे अगर हम अभी, हम सिर्फ इसीलिए आके ऑनलाइन बोल देते हैं कि बच्चे सावधान हो जाए, अगर आप कहीं पर एडमिशन ले रहे हो अपने रिस्क पे ले रहे हो, ये ध्यान रखना। बस खाली पटना, जयपुर, रोहतक और दिल्ली, इनके सेंटर्स के लिए हम जिम्मेदार हैं। यहां कोई इश्यू होगा तो मैं जिम्मेदार हूं। चलिए, द प्राइम मिनिस्टर, देखो, along with his cabinet colleagues, बेटा अलोंग विथ देखा तुरंत हम बोलेंगे first subject prime minister, okay, has been welcomed by the chief minister at a formal ceremony. एक औपचारिक सेरेमनी में प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट कलीग्स के साथ वेलकम्ड हुए। कुछ लोग तो बेटा मुझसे मिलने आते हैं, बड़े बढ़िया से फोटो खिंचाते हैं, और मुझे कोई सड़क में भी चलता हुआ आदमी कहता है ना मैम मेरे से एक साथ फोटो खिंचा लीजिए, मैं कभी मना नहीं करती हूँ, क्योंकि बेटा मैं हमेशा याद रखती हूँ कि हम भी कभी ऐसे थे जो कुछ भी नहीं थे और बिल्कुल डाउन टू अर्थ इसलिए मैं रहती हूँ क्योंकि भगवान अगर किसी को कुछ देता है तो उम्मीद करता है कि वो लोगों को आदमी की तरह ट्रीट करे। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मेरे साथ फोटो खिंचवा के बेटा फर्जी kd campus खोल के वहां पे वो फोटो लगा दिए हैं कि देखो neetu singh बिल्कुल ऑथराइज की है मुझे ये सेंटर चलाने के लिए। मेरे साथ फोटो होने का ये कहीं भी मतलब नहीं है कि मैंने उनको ऑथराइज किया हुआ है, ये जान लो अच्छी तरह से। आ, चलो आ जाओ। He as well as you, बेटा एज वेल एज से जोड़े हैं और ही के अकॉर्डिंग चला है तो लाइक नहीं लाइक्स होगा। The captain along with, captain के अकॉर्डिंग चलना है बेटा, कहां होगा? Is practicing very hard. देखो the captain is practicing, the teacher as well as the students, teacher के अकॉर्डिंग चलेंगे, यहां हो जाएगा हैव नहीं हैज। देखो and the leader with all his followers, जैसे विथ देखा हम समझ गए लीडर के अकॉर्डिंग चलेंगे, आर नहीं इज होगा। लेकिन यहां पे कह रहा है लीडर विथ हिज फॉलोअर्स, अपने अनुयायी के साथ लीडर को जेल भेज दिया गया। बेटा भेज दिया गया, गया मतलब वॉज और सेंड नहीं सेंड, पैसिव वॉइस। देखो यूपीएससी कंपल्सरी का बैच ले लो बेटा, अगर यूपीएससी कंपल्सरी देखना है, लेकिन वीओडी बैच है, ठीक है। मैं आज देखो 10 पेज करके जा रही हूं, ध्यान दो, मैंने आपको 10 पेज करा दिया है। यहाँ पे mister Gupta with his wife and younger brother, चाहे जितना भी लगा दो, विथ देखा हम मिस्टर गुप्ता के अकॉर्डिंग ही चलेंगे। Was present at the station, station पे प्रेजेंट थे, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं, और इसमें आने से पहले फिर से मैं कह दूं आपको बेटा, with, along with, together with, and not, accompanied by, like, unlike, as well as, except but, besides, rather than, in addition to. जब हम इनसे किसी दो सब्जेक्ट्स को जोड़ते हैं तो वर्ब फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलता है, यानी जो फर्स्ट सब्जेक्ट है वर्ब उससे चाहे जितना भी दूर हो फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलेगा। लेकिन अब आओ next point, neither nor, either or, nor or, not only but also. क्या कहा मैंने? नीदर नॉर जोड़ा है बेटा, ईदर और, ये भी पेयर ऑफ कंजंक्शन है। कंजंक्शन अगर पेयर्स में होते हैं तो कोरिलेटिव्स कहलाते हैं। Nor or, not only but also, none but. None but को तो हम अलग से कराते हैं। अगर हम इनसे जोड़ते हैं ना तो वर्ब नजदीक वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग मैच करेंगे। नजदीक वाला सब्जेक्ट बेटा नजदीक वाले सब्जेक्ट से मैच करेंगे, यानी कि सेकेंड सब्जेक्ट से। नजदीक वाला सब्जेक्ट का मतलब होता है सेकेंड सब्जेक्ट। करो तो फटाफट, देखो तो, देखो जल्दी से फटाफट करो तो। Neither the mouse nor the lion were caught. बेटा मैंने कहा नजदीक वाले सब्जेक्ट से मैच करेगा, लायन के अकॉर्डिंग चलेंगे तो वॉस आएगा। ईदर सोहन और हिज फ्रेंड्स, बेटा फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग चलेंगे तो इज नहीं आर आएगा, है ना। देखो इलेक्ट्रॉनिक मेल और ईमेल, बेटा इलेक्ट्रॉनिक मेल कहो चाहे ईमेल कहो, बात बराबर है, एक ही चीज है, इज होगा। क्या बोलना चाह रहा है ये ध्यान से सुनो। ना ही माउस और ना ही लायन पकड़ा गया, ना ही माउस पकड़ा गया और ना ही लायन। या तो सोहन या तो उसके दोस्त पर इल्जाम लगना चाहिए फॉर दिस मिसचीफ, इस शरारत के लिए। जो इलेक्ट्रॉनिक मेल है जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में ईमेल कहते हैं, ये एक मेथड है of exchanging digital messages. The light bulbs और द हॉल, बेटा हॉल के अकॉर्डिंग चलेंगे तो नीड्स आएगा, नीड्स टू बी चेंज्ड। या तो लाइट बल्ब्स चेंज करो या तो हॉल को, है ना। नीदर यू नॉर आई, बेटा आई के अकॉर्डिंग चलेंगे तो एम आएगा, ना ही तुम दोषी हो और ना ही मैं। देखो जरा कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ।
आप इस सेशन को जल्दी फटाफट शेयर कर लो बेटा, इस सेशन को शेयर कर लो और इस वीडियो को कम से कम लाइक तो कर दो। हम्म, चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही नहीं रहे हो तुम लोग, बताओ आप लोग ही मेरा मन खत्म करते जा रहे हो। गोल्डन रूल्स बेटा अगर आप बंद करवा दोगे तो मैं दोषी नहीं रहूँगी। आप लोग कम से कम इसको, इस चार्ट क्लास को प्रमोट करो। चलिए आगे बढ़े। देखो अब आ जाओ, जो अभी नन बट मैंने कहा था बेटा, नन बट और नथिंग बट हम एक साथ खत्म कर देंगे। अगर आप नन बट ले रहे हो ना, नन और बट से किसी सब्जेक्ट को जोड़ोगे तो बेटा वर्ब नजदीक वाले सब्जेक्ट से मैच करेगा, और अगर नथिंग बट से जोड़ोगे तो वर्ब फर्स्ट सब्जेक्ट से मैच करेगा। और फर्स्ट सब्जेक्ट कौन है? नथिंग। नथिंग क्या है? अनकाउंटेबल नाउन। और अनकाउंटेबल नाउन क्या है बेटा? वो हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है, हमेशा वो सिंगुलर वर्ब लेता है। इसीलिए नथिंग के साथ तो मुझे कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। ये वर्ब भी मैंने क्यों लिखा है, मुझे सीधा सिंगुलर वर्ब लिख देना चाहिए था बस, राइट। चलो अब आओ नेक्स्ट आते हैं आगे। देखो नन बट कावर्ड्स। अब कावर्ड्स क्या है बेटा? कायरों की बात कर रहे हैं और ये प्लूरल नाउन है यानी बहुवचन। None but, none but cowards, तो क्या होगा वर्ब? प्लूरल वर्ब चलेगा क्योंकि कावर्ड्स के अकॉर्डिंग चलेगा, तो प्लूरल वर्ब आ गया। कहते हैं कोई और नहीं बल्कि कायर जो होते हैं ना, कई कई मौत मरते हैं। एक बहुत फेमस कहावत है, the cowards die many a death, the brave die but once. जो कायर होते हैं वो कई कई मौत मरते हैं और जो ब्रेव होते हैं सिर्फ एक मौत मरते हैं। नेक्स्ट आओ, नथिंग बट। बेटा जो वर्ब है ना वो नथिंग के अकॉर्डिंग चलेगा और नथिंग सिंगुलर है, क्यों? क्योंकि अनकाउंटेबल है। अनकाउंटेबल के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगा, है ना? देखो सिंगुलर वर्ब, नथिंग के साथ वॉस आया। बोलो, चलिए हो गया। अब आओ, ये क्यों लगाया गया यहाँ पे? इसका तो कोई मतलब ही नहीं था यहाँ पे। अच्छा हाँ, ये आ जाओ इसमें, ये नेक्स्ट पेज का था बेटा, नेक्स्ट पेज का यहाँ पे था। ये जरा पॉइंट देखो तो फिर से, फिर आप नेक्स्ट पॉइंट देखो तो सुनो, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी क्या है बेटा? जो क्वालिटी बताता है, जैसे, जैसे रिच क्वालिटी बताया, पुअर क्वालिटी बताया, ऑनेस्ट क्वालिटी बता रहा है, गरीब अमीर। बेटा इनके साथ अगर हम द लगा देना तो द रिच का मतलब हो गया अमीर लोग, द पुअर का हो गया गरीब लोग, द ऑनेस्ट का मतलब हो गया ईमानदार लोग। लोग मतलब प्लूरल, तो प्लूरल मतलब प्लूरल वर्ब लेगा। ये सभी लोगों को डिनोट करता है, जितने अमीर है सबको, जितने गरीब है सबको, जितने ईमानदार है सबको। तो इनके साथ क्या आएगा? प्लूरल वर्ब आएगा, राइट? आ जाओ, देखो वन से लेकर फोर तक, और ये करो बड़ा, और आंसर दिया मैंने छुपा। अब बनाओ तो, अभी मैंने साढ़े नौ बजे एक स्पोकन का क्लास लिया है, बीस मिनट में मैंने पूरा इमेजिनरी प्रेजेंट खत्म कर दिया है, प्रेजेंट इमेजिनेशन खत्म कर दिया। बहुत अच्छा है, आप देख लेना एक बार। द ब्रेव डैश रिवॉर्डेड, बेटा बी का फॉर्म चाहिए, लेकिन द ब्रेव जो है ये प्लूरल नाउन हो गया, यानी वीर लोग, तो इसके साथ इज नहीं आर आएगा, यानी वीरों को रिवॉर्ड दिया जाता है, इनाम दिया जाता है। द रिच, अगेन ये है पूरे सारे अमीर लोग, तो इसके साथ प्लूरल वर्ब आएगा। एक्सप्लॉइट द पुअर, अमीर जो है गरीबों को एक्सप्लॉइट करते हैं। Cowards die many a death, जो कायर होते हैं वो कई मौत मरते हैं। The brave die but once, यही कहा था मैंने अभी आपको। द ब्रेव यानी कि वीर लोग, वीर लोग के लिए प्लूरल वर्ब आया। अब एक और कहावत है, when the going gets tough, जब चलना टफ हो जाए, द टफ गेट गोइंग, जो टफ लोग होते हैं ना वही चल पाते हैं, बाकी लोग क्या करेंगे? <clears throat> सुसाइड कर लेंगे, भाग जाएंगे, है ना। देश में कितने लोग देखे हो ना भाग गए देश को छोड़ के, क्यों? क्योंकि वो नहीं चल पाए यहाँ पे। जो टफ है वही चल पाएंगे। When the going gets tough, जब चलना कठिन हो जाए, the tough get going, gets नहीं होगा, द टफ का मतलब टफ लोग, जो बहुत सख्त लोग हैं वही चल पाते हैं, राइट। देखो अब आओ नेक्स्ट पॉइंट सुनो ध्यान से कि subject verb agreement जानते हो बेटा, छोटे छोटे पॉइंट्स का जमावड़ा है।
पता क्यों? क्योंकि इसमें बहुत सारे छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो आप मिलके बहुत सारा चैप्टर बना दिया है। If a plural number is used as a singular unit, एक प्लूरल नंबर का इस्तेमाल अगर सिंगुलर यूनिट के रूप में ले लो, जैसे अगर मैं कहूं कि भाई मेरे पास ये पांच पेन है, देखो यहाँ पे पांच पेन रखे हुए हैं, तो ये जो पांच पेन है, तो भाई बोलोगे मैं फाइव पेन्स बोलो, पेन नहीं पेन्स बोलोगे। क्यों? क्योंकि बेटा जब प्लूरल का इस्तेमाल करते हैं ना तो वन पेन होता है एंड फाइव पेन्स होता है, तो five pens are, are plural verb, right? तो five pens are on the table. लेकिन अगर मैं कहूं दस रुपये का नोट, अब टेन रुपीज में जैसे मैंने दस रुपए का नोट, नोट भी छोड़ दो, नोट भी हटा दो, टेन रुपीज जैसे कहोगे टेन रुपीज तो यार एक दस रुपए का नोट ध्यान में आएगा, है ना? वो सिंगुलर यूनिट के रूप में याद आ रहा है। पांच पेन्स अलग अलग याद आ रहे हैं और दस रुपये में एक दस रुपए का नोट याद आ रहा है, राइट? चलो देखो ध्यान से, टेन किलोमीटर्स बहुत लंबी दूरी है, पैदल नहीं चल सकते हो तुम, तो मैं क्या कहूंगी, टेन किलोमीटर्स इज, देखो प्लूरल संख्या सिंगुलर यूनिट के रूप में आ रहा है, सिंगुलर वर्ब लिया। अगर मैं कहूं बस एक हजार रुपये तो है जो उसको चाहिए, सिर्फ एक हजार रुपये ही उसको चाहिए, a thousand rupees is all he wants. देखो समझ में आ गया? देखो तो जरा क्लियर। देखो अब आओ फिर से एक नेक्स्ट पॉइंट पे आ रहे हैं हम लोग। बेटा अगर मैं आपको कहूं कि भगवान तुम्हारा भला करे, ठीक है, अब अगर मैं कहूं कि भगवान तुम्हारा भला करे, गॉड ब्लेस यू, इसका एक दूसरा तरीका होता है बोलने का, मे गॉड ब्लेस यू, जो एक्चुअली यही तरीका ही है, मे गॉड ब्लेस यू। बेटा एक्चुअली में तो ये तरीका है, लेकिन अगर मैं मे हटा दूं तो क्या बना, God bless you. Singular subject के साथ वर्ब का बेस फॉर्म लगाया। आप कहोगे मैम सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर वर्ब लगा दो। बेटा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब तो रूटीन एक्शन में लगता है। जैसे अगर मैं कहूं गॉड, कहोगे भाई गॉड लिव्स इन हेवन, तो आप क्या बोल रहे हो पता है कि भगवान स्वर्ग में रहते हैं।
अब भगवान सिंगुलर सब्जेक्ट है और आपने उसके लिए कह दिया लिव सिंगुलर वर्ब। बेटा ये उनका रूटीन बता दिया आपने, वो रहते हैं। यहाँ पर थोड़ी है कि भगवान तुम्हें ब्लेस करते हैं, भाई करते हैं नहीं, करे भगवान करे तुम्हें ब्लेस करे वो, है ना। देखो बेटा यहाँ पे हम मनोकामना कर रहे हैं, सभी सब्जेक्ट के साथ वर्ब का बेस फॉर्म आता है, जितने सब्जेक्ट है सबके साथ वर्ब का बेस फॉर्म आएगा। कब? जब आप ऑप्टेटिव सेंटेंस की बात कर रहे हो तब। चलो सुनो, अगर मैं कहूँ भगवान करे, जैसे कहते हैं ना प्रेयर हम लोग करते थे, लॉन्ग लिव द क्वीन। अरे भाई इतना प्रेयर किए कि 90 साल 95 साल के पहले वो मरी नहीं, बताओ। लॉन्ग लिव द क्वीन कहते थे, मतलब कि बहुत लंबा जिए। बेटा वहाँ पर जिए कह रहे हैं, तो आप जब प्रार्थना कर रहे हो ना तो सभी सब्जेक्ट के साथ वर्ब का बेस फॉर्म आता है। अगर आप प्रार्थना कर रहे हो बेटा याद रखना सभी सब्जेक्ट के साथ वर्ब का बेस फॉर्म। प्रार्थना कर रहे हो तो सभी सब्जेक्ट के साथ वर्ब का बेस फॉर्म, ठीक है। देखो आगे चले, नेक्स्ट पॉइंट पे आओ। चलो, if two forms of the same verb are needed, भाई मुझे एक ही वर्ब चाहिए लेकिन उसके दो फॉर्म्स चाहिए। कैसे? ध्यान से सुनना। मुझे एक ही वर्ब चाहिए, उसके दो फॉर्म्स चाहिए, तो मैं सोचता हूँ यार दो दो बार क्यों लगाऊँ, एक ही बार से तो काम चला लूँ ना। I have never and will never be an opportunist. ना मैं कभी अवसरवादी रही हूँ और ना रहूँगी। मैंने क्या कहा? ना कभी मैं अवसरवादी रही हूँ और ना रहूँगी। तो मैं कह रही हूँ आई हैव नेवर। बेटा हैव के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, कहाँ है? विल के बाद वर्ब का बेस फॉर्म आता है, ये तो ठीक है। विल के बाद नेवर के बाद बी लगाए तो हैव में भी नेवर के बाद बी का थर्ड फॉर्म लगा दो ना, बी का थर्ड फॉर्म बीन। क्या बना? I have never been and will never be an opportunist. ठीक है, अगर एक ही सेंटेंस में, एक सेंटेंस में नहीं, यानी एंड से जोड़कर ही, है ना, <clears throat> किसी कंजंक्शन से जोड़कर अगर दो सेंटेंस को जोड़ रहे हो तो बेटा दोनों का वर्ब लगाओ, दोनों का वर्ब, राइट। आप चलो मैं आपको एक सेंटेंस दूँ, आप बना के दिखाओगे? <clears throat> मैं बोल देती हूँ, मैंने ना कभी किसी को धोखा दिया है और ना दूँगी। कैसे बोलोगे? कैसे?
क्या बना रहे हो? वेरी गुड, सुनो ध्यान से। मैंने कहा मैंने ना कभी किसी को धोखा दिया है और ना दूंगी। कैसे बोलूंगी? I have never cheated, I have never cheated and will never cheat. कहोगे दो दो बार रिपीट क्यों कर रहे हो? मैं क्या करूं, यहां पे विल के साथ वर्ब का बेस फॉर्म आने वाला है, हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आने वाला है। I have never cheated and will never cheat anyone. ना किसी को धोखा दिया है और ना धोखा दूंगी। देखो बेटा चीट लगाओ, है ना, बोलो I have never cheated and will never cheat anyone. समझ में आया? ये मैं आपको समझाना चाह रही थी। एक और देखो, nothing has और will be more shocking than his demise. बेटा डिमाइस का मतलब होता है मृत्यु। उसके मृत्यु से ना ज्यादा कुछ शॉकिंग रहा है और ना होगा। देखो विल के साथ बी लगा दिया, लेकिन हैज के साथ बीन नहीं लगाया ना, ये भी तो गलती है। जब आप हेल्पिंग वर्ब लगा रहे हो हैज, तो उसके साथ main verb V three form में आना चाहिए, क्योंकि विल के साथ वर्ब का बेस फॉर्म आ रहा है। देखो ध्यान से, राइट राइट। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट पे आओ। सुनो, पहले मेरा एक्सप्लेनेशन सुन लो। बेटा अगर आप किसी नाउन को यूज कर रहे हो और वो नाउन देखने में प्लूरल है लेकिन है सिंगुलर, जैसे मैं आसान एक एग्जांपल आपको देती हूं, जैसे पिक्चर आया था थ्री इडियट्स, पिक्चर तो थ्री इडियट्स है लेकिन पिक्चर कितनी है? एक। टू स्टेट्स, भाई टू स्टेट्स कहा है ना, लेकिन है तो पिक्चर एक ही। बहुत पुरानी एक पिक्चर थी, दो फूल एक माली। बेटा वो भी क्या है, दो फूल भी है और एक माली भी है, अरे लेकिन है तो पिक्चर एक ही है ना। इसका मतलब हो गया कि जब देखने में प्लूरल है वो लेकिन है सिंगुलर, तो सिंगुलर वर्ब आएगा। आ जाओ देखो, देखो The Arabian Nights are indeed, बेटा आर नहीं आएगा, अरेबियन नाइट्स एक ही किताब का नाम है, is indeed an interesting book. Gulliver's Travels, बेटा ये एक ऐसी किताब है जिसमें एक जहाज जाके फंस जाता है, एक्सीडेंट कर जाता है एक आइलैंड पे, टापू पे, और वहां पे लिलीपुट्स थे, बहुत छोटे छोटे आदमी थे, ठीक है। तो वहां पे एक कहानी उस पर था, गलीवर्स ट्रैवल्स, इसीलिए देखो सिंगुलर वर्ब है। द यूएस, बेटा यूनाइटेड स्टेट्स की बात हो रही है, एक ही कंट्री है, डोंट नहीं डजेंट आएगा। और a tale of two cities, देखो एक ही है किताब, एक ही नॉवल है, तो इस आएगा, लेकिन यहां पे लिख के खत्म है, was written by Charles Dickens. Great Expectations, एक और बहुत फेमस नॉवल इसका, वो भी was written by Charles Dickens. देखो क्लियर समझ में आ रहा है? तो यहां पे हम यही कोशिश कर रहे हैं कि जो मेरी किताब है ना, ये जो मेरी किताब है क्लास नोट्स, इसमें से जो भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिससे रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं, बेटा ये 2020 में एकदम घोर जब लॉकडाउन चल रहा था तब लिखा था मैंने। आप देखो क्या बोलना चाह रहा है। पहला कह रहा है कि अरेबियन नाइट्स जो है ना, is indeed an interesting book, वास्तव में एक इंटरेस्टिंग किताब है। गलीवर्स ट्रैवल्स, ये वास्तव में एक इंटरेस्टिंग बुक है। देखो the United States doesn't want, नहीं चाहता है कि इंडिया सिक्योरिटी काउंसिल में हो। A Tale of Two Cities was written by Charles Dickens. देखो मोटिवेट करने के लिए आप कह सकते हो कि when life gives you lemon make it lemonade. लेकिन जानते हो बेटा, कभी-कभी ऐसा होता है कि ये कहावत लागू नहीं होता। हम्म, सुनो, अगर दो नाउन्स को हम एक प्रेपोजिशन से जोड़ दें, ध्यान से सुनना बेटा, अगर दो नाउन को एक प्रेपोजिशन से जोड़े और वो दोनों नाउन सेम नाउन हो, तो आपको दो चीजें याद रखनी पड़ेगी कि नाउन सिंगुलर में होगा और वर्ब भी सिंगुलर आएगा। क्या कहा मैंने? अगर दो नाउन्स को एंड से जोड़ोगे और वो दोनों नाउन एक ही को संबोधित करे तो बेटा वो नाउन या सॉरी दोनों नाउन सेम हो, सिंगुलर, दोनों नाउन सेम हो, सेम नाउन रिपीटेड हो, दोनों नाउन सिंगुलर फॉर्म में आएगा और उसके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा। आ जाओ, मैंने कहा दो नाउन्स को एक प्रेपोजिशन से जोड़े और दोनों नाउन सेम हो तो बेटा ये सिंगुलर फॉर्म में आएगा, यानी एस नहीं लगेगा और इसके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा। Door to door service is available, word for word repetition is not allowed. ऐसे भी इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सर्विस की ही बात हो रही है और रिपीटेशन की बात हो रही है। हाँ, फोर्थ में आ जाओ, मैन आफ्टर मैन, प्रेपोजिशन के पहले और प्रेपोजिशन के बाद सेम नाउन हो तो नाउन सिंगुलर फॉर्म में होगा और वर्ब भी सिंगुलर होगा। ये देखो, नाउन सिंगुलर होगा और वर्ब भी सिंगुलर होगा। समझ में आया? देखो तो, चलो देखो ध्यान से, क्लियर हो गया? ये कह रहा है town after town was plundered, एक के बाद एक शहर उजाड़ दिया गया। Door to door service is available, यानी एक से दूसरे डोर तक पहुंचाने की सर्विस हमारे पास अवेलेबल है, यानी घर आपको पहुंचा दिया जाएगा। Word for word repetition is not allowed, एक एक शब्द रिपीट करना अलाउड नहीं है। इसका मतलब है जो लिखा गया है कॉपी एंड पेस्ट कर दोगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। Man after man has turned up, बेटा टर्न अप का मतलब होता है आना। फॉर द सेरेमनी, सेरेमनी के लिए एक के बाद एक व्यक्ति आता गया। देखो क्लियर? और ये हमने आपको नेक्स्ट पॉइंट पे हम आ रहे हैं अब, और वो है कलेक्टिव नाउन। बस कलेक्टिव नाउन तक हम आपको पढ़ा सकते हैं क्योंकि इसके बाद का मटेरियल अभी आपके लिए तैयार नहीं है। चलिए देखो नेक्स्ट पॉइंट को देखो जरा ध्यान से सुनो। कलेक्टिव नाउन क्या है बेटा? किसी भी चीज के कलेक्शन को कलेक्टिव नाउन कहते हैं। और कलेक्टिव नाउन से रिलेटेड एक मैंने बहुत बढ़िया असाइनमेंट बनाया है नया, वो मैं कभी कराऊंगी आपको। बहुत बढ़िया असाइनमेंट बनाया है। कलेक्टिव नाउन में जैसे आता है ज्यूरी, कमिटी, आर्मी, टीम, <clears throat> ये कलेक्टिव नाउन है, ठीक है।
बेटा अगर ये मतभेद हो, इनमें डिवाइडेड हो, या फिर एक एक व्यक्ति पर जोर दे रहे हो, तो आप इनके साथ प्लूरल वर्ब लगाओगे, एडजेक्टिव देयर लगाओगे और प्रोनाउन दे लगाओगे, ठीक है। और अगर ये कलेक्टिव नाउन बेटा यूनाइटेड हो, आप एक मत, यूनानिमस का मतलब होता है सर्वसम्मत, जब आप एक साथ मिलके कोई चीज सोच के करते हो तो इकट्ठे होके, ठीक है, तो ये हमेशा सिंगुलर वर्ब लेगा, देयर नहीं इट्स लेगा और दे नहीं इट लेगा। चलिए जल्दी से फटाफट ये चार सेंटेंसेस करके दिखाओ तो मुझे। चलो तो चलो आ जाओ। The jury dash passed dash order. बेटा ज्यूरी जजों का समूह अपना ऑर्डर कैसे पास करेगा? बेटा ऑर्डर जब वो पास करते हैं तो इकट्ठे एक मत सर्वसम्मत होते हैं। हैज पास्ड इट्स ऑर्डर। देखो the class dash going on in dash room. बेटा क्लास अपने रूम में चल रही है, है ना, तो जो क्लास अपने रूम में चल रही है इसका मतलब समझते हो क्या? इसका मतलब, इसका मतलब है कि वो इकट्ठे होके चल रही है, यानी कोई मतभेद नहीं है, कोई प्रत्येक व्यक्ति की हम बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसीलिए the class is going on in its room. The committee dash divided. बेटा वर्ड ही दिख गया divided. The committee are divided in their opinion. Jury ने अपनी अपनी सीट ले ली है। अब अपना अपना सीट यानी प्रत्येक व्यक्ति में पहुंच गए बेटा, have taken their respective seats. अब आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे और अब एक वर्ड को करके देखेंगे किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ब बैठेगा, यानी कौन सा सब्जेक्ट कैसा वर्ब लेगा। आ जाइए नेक्स्ट पॉइंट पे और उसमें हम चलते हैं परसेंट वर्ड पे। बेटा याद रखना परसेंटेज जो वर्ड है ना, परसेंटेज बेटा वो अनकाउंटेबल नाउन है। परसेंटेज हमेशा सिंगुलर वर्ब लेगा, लेकिन फंसते कहाँ हैं हम? हम परसेंट पे फंसते हैं। याद रखना, ध्यान से फिर से सुन लो बेटा, परसेंट की बात अलग है और परसेंटेज की बात अलग है। परसेंटेज आप अनकाउंटेबल नाउन में पढ़ोगे तो हम यहां फिर से रिपीट नहीं कर रहे बेटा। अनकाउंटेबल नाउन हमेशा हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है। इसीलिए अगर हम कहें the percentage of nitrogen is greater than that of oxygen, तो परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन इज कहा। अगर मैं परसेंटेज ऑफ गर्ल्स कहूं तब भी इज लगेगा, राइट? देखो क्लियर। अब आओ अगर मैं परसेंट वर्ड पे चलूं बेटा तो परसेंट में आ जाओ। ये जो वर्ड है परसेंट, परसेंट वर्ड का मतलब हुआ कितना परसेंट, 1%, 2%, 3%, कितना परसेंट। परसेंट का मतलब है कितना परसेंट। 1% की बात मत करना, हम 2% एंड मोर की बात करेंगे, राइट? क्यों? क्योंकि बेटा 1% का मतलब हो जाता है सिंगुलर वर्ब भी ले सकता है। फिर कहोगे मैम 1% ऑफ द, uh, पॉपुलेशन ऑफ इंडिया की बात करूं बेटा, तब भी सिंगुलर वर्ब ही लेगा। हम आते हैं कुछ ज्यादा 21%। अब याद रखना कि 20% ऑफ क्या स्टूडेंट्स, ओके, अगर हम 21% ऑफ स्टूडेंट्स की बात करें तो देखो स्टूडेंट्स प्लूरल नाउन है, उसका 21% लोगे तो बेटा प्लूरल वर्ब ही तो आएगा। मान लो 100 बच्चे, उसमें से 21% तो कहोगे मैम 21 हुआ, तो बेटा प्लूरल नाउन अगर परसेंट पे है तो बेटा प्लूरल वर्ब लेगा। लेकिन 21% ऑफ अनकाउंटेबल नाउन है तो बेटा सिंगुलर वर्ब लेगा। क्या? सुनो ध्यान से। अब मैं आपको एक रामबाण बता देती हूं। <clears throat> कितना भी परसेंट ले लो या कितना भी रेशियो ले लो, चाहे कितना भी पार्ट ले लो या कितना भी फ्रैक्शन ले लो, कुछ भी ले लो, अगर आप अनकाउंटेबल नाउन का लोगे बेटा जिसकी गिनती ही नहीं कर सकते, उसके साथ प्लूरल वर्ब कहां से लगाओगे? हमेशा वो सिंगुलर वर्ब ही तो लेगा, राइट? तो देखो क्या है, 21% ऑफ एयर, अनकाउंटेबल नाउन में कुछ भी ले लो आप, वो सिंगुलर वर्ब ही लेगा, और 21% ऑफ प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब। इसी पे बहुत एकाध क्वेश्चन ही कभी कभार आया है। अजय बेटा आप मुखर्जी नगर पहुंचिए और वहां पे पूरा डिटेल मिल जाएगा। देखो मोर देन 25% बेटा, मोर देन 25% पीपल एडमिट्स, ऐसा कैसे हो सकता है? 25% के साथ पीपल लगा है तो एडमिट आएगा ना। हम्म, 25% लोग ये एडमिट करते हैं कि पिछले एक दशक से वो कभी भी हैंड रिटन लेटर नहीं भेजे। समझ में आया? 25% पीपल एडमिट बेटा, यानी 25% ऑफ प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब है। देखो ठीक है, हो गया, बताओ कोई प्रॉब्लम? अब हम चलते हैं, देखो मैंने लिख दिया है अनकाउंटेबल नाउन हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है, है ना। मैथ्स खत्म, परसेंट। अब आते हैं दूसरा चैप्टर रेशियो में। बोलो कि मैडम इतना जल्दी जल्दी मैथ्स के चैप्टर सब खत्म कर रहे हैं, नहीं देखो कितना बढ़िया चैप्टर, राइट। आ जा नेक्स्ट रेशियो। बेटा रेशियो का मतलब क्या होता है? रेशियो मतलब two by three, four by five, यानी कुछ भी होगा एक्स बाई वाई। अब एक्स बाई वाई ऑफ क्या?
अनकाउंटेबल नाउन पहले बता चुके हैं, ये हमेशा सिंगुलर वर्ब लेगा। एक्स बाई वाई ऑफ क्या? सिंगुलर नाउन। बेटा एक का चाहे जितना भाग कर लो वो सिंगुलर ही तो रहेगा, एक के अंदर ही तो रहेगा, सिंगुलर वर्ब। दूसरा एक्स बाई वाई ऑफ क्या? प्लूरल नाउन, तो प्लूरल वर्ब होगा, क्योंकि आप बहुत सारे बच्चों से अगर X by Y Y part करोगे तो प्लूरल वर्ब। सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब ही रहेगा, अनकाउंटेबल है तो सिंगुलर वर्ब ही लेगा। देखो बस यही तो था, है ना? समझ में आया? देखो अब जरा ध्यान से देखना बेटा, अगर हम वन थर्ड कह रहे हैं of the students, okay, one third of the students, one third of the students, okay, plural noun है तो प्लूरल वर्ब आ रहा है, देखो तो यस प्लूरल वर्ब आ रहा है, है ना? नेक्स्ट थ्री फोर्थ्स कैसे हो गया? चलो अभी जो बताया वो तो देख लूं पहले मैं। ऑफ दी सिलेबस, सिलेबस मतलब बेटा एक ही सिलेबस है, सिलेबस का प्लूरल होता है बेटा सिलेबाई, ठीक है, रहने दो मैं देख लूंगी। सिलेबस का प्लूरल होता है सिलेबाई, यानी सिंगुलर नाउन सिलेबस, इसके साथ सिंगुलर वर्ब आया, देखो बिल्कुल सही है, ठीक है। And two thirds of the information, बेटा इंफॉर्मेशन मतलब अनकाउंटेबल नाउन, तो सिंगुलर वर्ब है, देखो तो यस सिंगुलर वर्ब है। अब सुनो ध्यान से, ध्यान से देखना, अब सुनो ध्यान से बेटा, थ्री फोर्थ्स क्यों है, वन थर्ड है, इसमें एस क्यों नहीं लगाया भाई, इसमें एस नहीं है, ऊपर इसमें एस है, इसमें एस है, क्यों ऐसे? सुनो मैथ्स में एक बात याद रखना बेटा, अगर न्यूमरेटर प्लूरल है तो डिनोमिनेटर में एस लगता है, न्यूमरेटर अगर सिंगुलर है तो डिनोमिनेटर में एस नहीं लगता, न्यूमरेटर अगर प्लूरल है तो डिनोमिनेटर में एस लगता है। और मैथ्स की बुक में ये है ही नहीं कहीं, मैथ्स की बुक में थ-, थ्री फोर्थ है, टू थर्ड है, जबकि थ्री फोर्थ्स होना चाहिए, टू थर्ड्स होना चाहिए, वन थर्ड ठीक है, वन फोर्थ ठीक है। समझ में आया? देखो अब देखो यार ध्यान से, नाइन टेंथ्स बिल्कुल सही है, ऑफ द पिलर, पिलर मतलब, पिलर मतलब सिंगुलर नाउन, वर्ब क्या होगा? हाँ सिंगुलर वर्ब होगा, right. Next three fourths of the men, बेटा three fourths of the men, men मतलब मैन का प्लूरल मैन, प्लूरल नाउन, तो प्लूरल वर्ब लेगा ना हैव। देखो क्लास नोट्स में यही फायदा है, जहां पे जो कॉन्सेप्ट मैंने एक्सप्लेन किया है बेटा उससे रिलेटेड क्वेश्चन वहीं पर लगाएं। बेटा प्लीज आप इस सेशन को लाइक कर दो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। स्पोकन का एक मैंने अलग से चैनल बनाया है, उसका लिंक आज फिर से मैं शेयर कर दूंगी, आप उस चैनल पे आ जाना स्पोकन के लिए, और उसमें मैं एकदम बेसिक से शुरुआत करूंगी, एकदम नीचे से, ठीक है। जिनका बहुत गंदा है english ना, उनका english उसमें इंप्रूव हो जाएगा। देखो अब आती हूं नंबर पे, ध्यान से सुनना, नंबर का कैसे यूज करते हैं। देखो ध्यान से, देखो नंबर, सबसे पहले हमने ये प्लूरल काउंटेबल नाउन क्यों लिखा है, खुद सोचो। नंबर ऑफ बॉय कहते हैं कि नंबर ऑफ बॉयज कहते हैं? बेटा नंबर ऑफ बॉयज कहते हैं। नंबर ऑफ गर्ल कहेंगे कि number of girls? Number of girls कहेंगे। नंबर ऑफ वाटर कहेंगे? बिल्कुल गलत, वाटर अनकाउंटेबल नाउन है, उसकी संख्या कैसे गिन लोगे, है ना। इसीलिए एक पॉइंट ध्यान रखो कि नंबर के साथ कभी भी इस्तेमाल करोगे तो प्लूरल काउंटेबल नाउन होगा। नंबर के साथ हमेशा इस्तेमाल करेंगे प्लूरल काउंटेबल नाउन। शुभम अपना ऑर्डर आईडी दे दो। नंबर का इस्तेमाल कैसे करते हैं? अगर मैं कहूं मेरे कई दोस्त आए हैं, कई स्टूडेंट्स क्लास में आए हैं, कई किताबें मैंने लिखी है, तो मैं कैसे कहूंगी? A number of boys have come, a number of books have been published by me, a number of people have arrived. बेटा a number of के साथ plural noun, plural verb. A number of के साथ मैंने क्या कहा? Plural noun, plural verb. अब आओ कि पूछोगे मैम ठीक है आपने कई किताबें लिखी हैं, किताबों की संख्या कितनी है? समझ में आया? किताबों की संख्या के बारे में बताइए। संख्या, okay, the number of books is 10, the number of boys is 5000, the number of people is 50 lakhs. यानी कि अ नंबर ऑफ के साथ plural noun, plural verb, the number of के साथ प्लूरल नाउन, सिंगुलर वर्ब, क्योंकि अ नंबर ऑफ बताता है कई और द नंबर ऑफ बताता है उसकी संख्या। देखो बेटा विल के बाद वर्ब का बेस फॉर्म आता है राधा, तो आपने बी लगा दिया, मैंने गो लगा दिया, किसी ने कम लगा दिया, कोई भी वर्ब का बेस फॉर्म लगा दे। देखो लो आजा, द नंबर ऑफ खत्म मेरा हो गया, मैं समझ गई। द नंबर ऑफ एक जरूर सिंगुलर वर्ब होगा जो प्लूरल दे दिया होगा। वेरी गुड, हो गया खत्म मेरा काम, है ना। The number of guests invited to the party is 500, मतलब जो अतिथि है उनकी संख्या 500 है। देखो a number of points, a number of plural noun, singular verb आएगा। वर्ब कहां गया, वर्ब कहां गया, इज डिस्कवर्ड। ठीक है, आप रुक जाओ, देखते हैं क्या है। A number of points of resemblance, resemblance का मतलब है बेटा समानता। जो किसके बीच में समानता है भाई, ऑस्ट्रेलिया का जो लैंग्वेज है और ड्रेविडियन जो लैंग्वेज है उसमें कई समानताएं दिखी। बेटा अ नंबर ऑफ के साथ इज तो नहीं आएगा, आर आएगा। लेकिन जरा मैं एक बार पढ़ लूं क्या बोलना चाह रहा है कि भाई कई समानताएं पाए गए हैं despite the fact that homes of two races are so far apart. कहां द्रविडियन है ना, साउथ इंडिया में है ना, और कहां ऑस्ट्रेलिया, और दोनों के लैंग्वेज में समानताएं पाए गए हैं, पाए गए हैं। बेटा ये इज नहीं होगा, प्लूरल वर्ब होगा, बस इज नहीं होगा, प्लूरल वर्ब होगा। हालांकि प्लूरल वर्ब में बेटा हैव बीन होना चाहिए था, पाए गए हैं, passive voice, have been discovered, है ना। क्लियर? देखो, और आंसर इसका 4 होगा क्योंकि हमें ज्यादा कुछ देखना नहीं है। हमने द नंबर ऑफ देखा तो हम सिंगुलर वर्ब लगाएंगे और अ नंबर ऑफ देखा तो हम प्लूरल वर्ब लगाएंगे, बस काम खत्म मेरा। देखो तो, चलो देख लिया। अब आओ नेक्स्ट, देखो ये आ जाओ, more than one, more than one क्या है ये? एक से अधिक। कहोगे मैम एक से अधिक लड़के, एक से अधिक बच्चे, एक से अधिक शहरों की बात होती है। बेटा अगर मैं कहूं एक से अधिक लड़का आया है, आप कहोगे ये कौन सा हिंदी बोल रहे हो, एक से अधिक लड़का आया है, है ना? है। मोर देन वन के साथ सिंगुलर नाउन सिंगुलर वर्ब, ठीक है। मोर देन वन के साथ क्या है? Singular noun singular verb. आप कहोगे मैम हम ऐसे तो नहीं बोलते हैं, हम कहते हैं एक से अधिक लड़के आए हैं, हम ऐसे कहते हैं। ओके, तो आपको हिंदी का ट्रांसलेशन करना है तो मोर के बाद बॉयज लगा दो, फिर देन वन, तब हैव कम होगा। मतलब, मतलब ये है अगर मोर देन वन को इकट्ठा लिखोगे ना तो सिंगुलर नाउन सिंगुलर वर्ब आएगा, और मोर के बाद देन वन को अलग कर दोगे तो प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब आएगा। दोनों स्ट्रक्चर सही है और दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, समझ में आया? अगर मैं ये कहूं कि एक से अधिक किताबें जरूरी है एग्जाम के लिए, बताओ तो कैसे बोलूं? एक से अधिक किताबें जरूरी है, एक से अधिक किताबें जरूरी है, बताओ कैसे बोलोगे? पहला तरीका ये बना, मोर दैन वन के साथ singular noun singular verb, book लगाऊंगी बुक्स नहीं, इज नेसेसरी, है ना। दूसरा, अब हम अलग अलग कर दें, <clears throat> मोर बुक्स दैन वन, अब यहां पे मोर बुक्स है, बुक्स प्लूरल हो गया और फिर प्लूरल वर्ब आर देखो नेसेसरी, मतलब दोनों स्ट्रक्चर सही है, लेकिन याद रखना मोर देन वन ही आता है एग्जाम में। क्यों आता है ज्यादा ये? क्योंकि बेटा हमें आदत होती है बोलने की एक से अधिक किताबें जरूरी हैं, और यहां क्या बोल रहा है, एक से अधिक किताब, है ना। देखो समझ में आया, दोनों स्ट्रक्चर सही है, लेकिन याद आपको रखना है कि क्वेश्चन यहां से ज्यादा आता है। अब आओ ऑल पे, देखो जरा ध्यान से, कहते हैं ऑल प्लूरल है, ऑल मतलब सभी, सभी मतलब प्लूरल है। बेटा सभी क्या, सभी क्या, सभी चीज, सभी पानी, सभी हवा, है ना। तो ऑल का मतलब संपूर्ण भी होता है, है ना। इसीलिए ऑल अगर मैं कह दूं all is well that ends well, बेटा यहां ऑल सिंगुलर वर्ब लिया है, दैट एंड्स सिंगुलर वर्ब है, इसका मीनिंग है अंत भला तो सब भला। ऑल दैट ग्लिटर्स, ग्लिटर्स मतलब वर्ब का S E S form, is not gold, देखो सिंगुलर वर्ब है, सब कुछ जो चमके वो सोना नहीं है। देखो सिंगुलर नाउन है, ग्लिटर्स यहाँ पे सिंगुलर नाउन है, ठीक है, सिंगुलर नाउन और ये सिंगुलर वर्ब, देखो सॉरी सिंगुलर वर्ब, दोनों तो सिंगुलर वर्ब है, सॉरी, ऑल यहाँ पे सिंगुलर नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन, हर सब चमकने वाली चीज सोना नहीं है, ऑल यहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन है। अंत भला तो सब भला, यानी सब कुछ जो ठीक ठाक खत्म हो जाए।
क्लियर? सुनो ध्यान से। अब अगर आप कहोगे सभी लड़के, सभी लड़कियां, कहोगे घर में सभी ठीक है, तो कहते हो all are well at home. तो याद रखना ऑल के साथ प्लूरल वर्ब भी आता है और ऑल के साथ सिंगुलर वर्ब भी आता है, है ना। लेकिन अगर ऑल लड़के कहोगे तब बेटा ऑल द बॉयज लगाना पड़ेगा। ऑल द बॉय लगा दोगे तो गलत हो जाएगा। ऑल द बॉयज की बात करते हैं, यानी ऑल के साथ अगर नाउन लगाओगे तो हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन ही आएगा। हाँ, अनकाउंटेबल लगाओगे तो ठीक है, गिनती कर ही नहीं सकते। और जितना मैं पढ़ा रही हूं इससे कम पढ़ाना सही नहीं होगा, क्योंकि गोल्डन रूल्स में बेटा मैं निचोड़ के ही बता रही हूं। वन पे आओ, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की क्लास ओपन करा दे। अमन बेटा सिनोनिम्स की क्लास ओपन करा दी। अब तुम लोग सब कुछ ऐसे करते रहोगे तो मैं कैसे करूंगी? मैं यहां तो पढ़ा ही रही हूं, आ जाओ। देखो वन पे, वन क्या है बेटा? वन <clears throat> एडजेक्टिव भी है। अगर वन एडजेक्टिव लोग हैं ना तो सुनो ध्यान से, तो कहोगे वन क्या, एक लड़का बॉय, सिंगुलर है तो हैज डन, और लड़के ने अपना काम किया है तो हिज वर्क। देखो यहां पे अगर वन एडजेक्टिव है तो मुझे एडजेक्टिव से मतलब नहीं है, नाउन से मतलब है। वन सिंगुलर नाउन लेगा क्योंकि वन है, वो सिंगुलर वर्ब लेगा। देखो सिंगुलर एडजेक्टिव लिया है ना, और अगर लास्ट में लगाओगे हिमसेल्फ तो ही के अकॉर्डिंग चल रहा है सब। देखो सिंगुलर प्रोनाउन लिया। लेकिन अगर मैं खाली वन बोलूं और उसके बाद कोई नाउन नहीं लगाऊं तो बेटा इसका मतलब वन प्रोनाउन है, इसका मतलब वन प्रोनाउन है। वन मस्ट परफॉर्म हिज कहां से होगा यार? वन बॉय होगा तब हिज होगा। वन का वंस और वन सेल्फ होता है। चलिए <clears throat> अब मैं आपसे एक ट्रांसलेशन पूछूंगी, चलो मुझे बताना, वह अपना काम खुद करता है, जल्दी बताना, वह अपना काम खुद करता है कैसे बनाओगे? जल्दी से बनाओ। वह अपना काम खुद करता है, he does his work himself. अब अगर मैं ही को चेंज कर दूं शी में, तब क्या करोगे? He does his work himself. अब ही को हमने शी में चेंज किया तो she does her work herself, जबकि मैं कहूंगी वह अपना काम खुद करती है। बेटा अपना और खुद ये तो रिपीट हो रहा है। मैं अपना काम खुद करती हूं, I do My work my self. तो याद रखना ये सबको पता है, लेकिन अगर हम ये ही शी आई के बदले में वन लगा दे तो one does one's work oneself. Question यहां से आता है, one's work oneself, question यहां से आता है। देखो one does one's work oneself, one one's oneself. देखो ठीक है, क्लियर? बोलो कोई प्रॉब्लम यहां तक? यानी वन का वंस एंड वन का वन सेल्फ, ये ध्यान रखना। सुनो, ये वन कहां कहां और इस्तेमाल होता है। This car is better than that car. आप कहोगे मैम कार का रिपीटेशन है, पूरा का पूरा प्रोनाउन चैप्टर पढ़ते हैं, कार के रिपीटेशन नहीं हो, यानी नाउन का रिपीटेशन से बचने के लिए, तो नाउन के रिपीटेशन से बचिए। तो फिर एक कार है भाई, इसके रिपीटेशन से बचना है, दैट के बाद हमें सिंगुलर नाउन नहीं सिंगुलर प्रोनाउन चाहिए, तो वन लगा दिया। And these books, those, those plural adjective है, इसके बाद क्या आएगा? तो ओ एन ई एस आएगा। बेटा याद रखना, वन का वंस एंड वन का plural O N E S ones. One must perform one's duty oneself होगा बेटा। चलो अब मुझे ट्रांसलेट करके बताना, तो देखती हूँ ये पॉइंट समझ में आया कि नहीं। किसी भी व्यक्ति को अपना वादा निभाना चाहिए, जल्दी से ट्रांसलेट करो तो। किसी भी व्यक्ति को अपना वादा निभाना चाहिए, जल्दी से फटाफट बताओ तो। मैं कुछ भी पढ़ाऊंगी नेक्स्ट क्लास में, लेकिन अगर आप लोग शेयर नहीं करोगे और मैं चैनल का सब्सक्रिप्शन बढ़ता हुआ नहीं देखूंगी, बेटा मैं हूं बहुत पागल, मैं छोड़ देती हूं और बीच में छोड़ देती हूं, ठीक है, क्योंकि यहां पे गिव एंड टेक रिलेशन होना चाहिए, है ना। ऐसा थोड़ी है कि मैं पढ़ाती चली जाऊं और तुम लोग की मर्जी। हम्म, one should keep one's word. Very good बेटा। वन शुड या must keep one's, O N E S, बेटा वन का प्रॉमिस, वंस, वंस प्रॉमिस।
वेरी गुड, यानी वन का वंस। अगर मैं कहूं ये लड़के उन लड़कों से अच्छे हैं, आप बताओ आप कैसे करोगे? ये लड़के उन लड़कों से अच्छे हैं, वो कैसे बनाओगे? हाँ देखो, these boys, these boys are better, अच्छे हैं यानी बेहतर है, बेटर दैन दोस्त तो लगा दिया हमने, और बॉयज अब मत लगाना क्योंकि बॉयज का प्लूरल को रिपीटेशन से बचना है तो ओ एन ई एस। बेटा प्लूरल नाउन का रिपीटेशन से बचना है तो ओ एन ई एस, और वन का वंस, वन का वंस, वन का प्लूरल ओ एन ई एस। देख लो ध्यान से, ठीक है। अब आती हूं मैं तो कुछ कितने छोटे छोटे पॉइंट्स से देखो। सम, आ जाओ, सम क्या है? सम, सम सिंगुलर भी है, सम प्लूरल भी है, सम अनकाउंटेबल भी है। कैसे? देखो, सम बॉयज आर मिसिंग, यानी कुछ लड़के नहीं हैं, मिसिंग है। सम फर्नीचर, बेटा फर्नीचर अनकाउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन हमेशा सिंगुलर वर्ब लेगा। कुछ फर्नीचर रूम में पड़े हुए हैं। कोई लड़का खड़ा है जो राहुल नाम का है, तो कैसे कहूं मैं? Some Rahul is standing at the gate, यानी सम का मतलब यहां निकल रहा है कोई। अगर सिंगुलर नाउन लोगे तो उसका अर्थ कोई है। थोड़ा फर्नीचर पड़ा हुआ है रूम में, कुछ फर्नीचर पड़े हैं रूम में, देखो, और यहां पे प्लूरल काउंटेबल नाउन। बताओ क्लियर? राइट? देखो क्या कहा मैंने, some Rahul is standing at the gate. बेटा is plural noun plural verb, uncountable noun singular verb, singular noun singular verb. Singular तो हमेशा सिंगुलर ही लेता है। सम राहुल की जगह पे एनी राहुल ना बेटा, एनी हम सिंगुलर के साथ लगा सकते हैं एनी, लेकिन बेटा एनी नेगेटिव वाक्य में आता, इसीलिए सम की जगह पे हम एनी नहीं लगा पा रहे हैं। और राहुल कह सकते थे, और राहुल, ठीक है। अब देखो सम हो गया, इसे जानते हो सम सबसे अच्छा, सबसे आसान चीज है। अनकाउंटेबल के साथ भी चलता है, सिंगुलर के साथ भी चलता है, प्लूरल के साथ भी चलता है, सबसे अच्छी बात है, इसलिए क्वेश्चन भी नहीं आता है ज्यादा इससे। आ जाओ, समथिंग, एनीथिंग, नथिंग, एवरीथिंग। बेटा एक बात बताओ, ये पढ़ने की चीज है कुछ। समथिंग, बेटा सम राहुल का मतलब कोई राहुल। मान लो मैं क्लास के अंदर जा रही हूँ, मैं आपको बता दूं some Rahul has come to meet you क्यों हुआ, some Rahul is standing at the gate क्यों हुआ। मान लो मैं क्लास के अंदर जा रही हूँ पढ़ाने और एक लड़का खड़ा कहा मैम जरा, अ, पंकज को भेज देंगे। मैं कहूंगी तुम कौन, तो कहेगा मैं राहुल हूँ। तो मैं आके पंकज से कहूंगी some Rahul has come to meet you.
क्योंकि मैं राहुल को तो जानती नहीं हूं, तो हिंदी में क्या कहते हो? कोई राहुल आपसे मिलने आया है ना, कोई राहुल आपसे मिलने आया। सुनो, समथिंग, एनीथिंग, नथिंग, एवरीथिंग बेटा अनकाउंटेबल है, कुछ, कुछ भी नहीं है ना। जब थिंग लग गया ना तो अनकाउंटेबल है। और बेटा अनकाउंटेबल का रेशियो लेना है, प्रपोर्शन लेना है, पार्ट लेना है, कुछ भी लेना है ले लो, लेकिन वर्ब तो सिंगुलर लेगा। क्यों? सुनो, कुछ भी होगा वो सिंगुलर वर्ब लेगा। कैसे? समथिंग इज मिसिंग, देखो सिंगुलर वर्ब, कुछ भी असंभव नहीं है, नथिंग इज इम्पॉसिबल, ठीक है। इज एनीथिंग रिक्वायर्ड, देखो यानी कुछ भी हो, नथिंग, एनीथिंग, समथिंग, एवरीथिंग, बेटा ये अनकाउंटेबल है, ये चारों अनकाउंटेबल के लिए यूज होता है। अनकाउंटेबल प्रोनाउन है ये, और अगर अनकाउंटेबल प्रोनाउन है तो हमेशा सिंगुलर वर्ब ही लेगा। That's it, clear? Yes बेटा, मेरे से पढ़ के आपकी हैंडराइटिंग भी आराम से सुधर जाएगी। अब आ जाओ मैनी। सुनो, मैं अगर कहूं कई लड़के आए हैं तो मैं कहूंगी भाई कई, कई का मतलब मैनी हो गया, क्योंकि बहुत सारों की बात हो रही है, तो मैं कहूंगी मैनी बॉयज हैव कम। अब मैनी बॉयज हैव कम, ये तो बिल्कुल बहुत अच्छा है, मैनी के साथ प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब। बेटा मैनी क्या है? प्लूरल एडजेक्टिव, उसके साथ क्या आएगा? प्लूरल नाउन ही आएगा, तो वर्ब बेटा प्लूरल वर्ब आएगा। मैनी बेटा प्लूरल नाउन लेता है और प्लूरल वर्ब लेता है। ध्यान से सुनना, मैनी क्या है? प्लूरल एडजेक्टिव है, क्या लेगा? प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब। अब सुनो, अगर मैं ये कहूं कि ग्रामर पर कई किताबें बाजार में मौजूद है, बताओ तो कैसे बोलोगे? कई किताबें ग्रामर पर उपलब्ध हैं, कैसे बताओगे? बोलो तो जल्दी फटाफट। ग्रामर पर कई किताबें उपलब्ध है, कैसे बोलोगे जल्दी? मैनी बुक्स, बुक्स बेटा books are available, there are many books available in market. मोक्ष बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। देखो, या तो मैं कहूं there are many books, there are many books on grammar, on grammar available in the market, या फिर मैं सीधा कहूं many books on grammar are available in the market, है ना, इन द मार्केट छोड़ दे रही हूं मैं अभी। अब सुनो, मैनी क्या है? Plural adjective. नाउन क्या लेगा भाई? प्लूरल नाउन लेगा। वर्ब क्या लेगा? प्लूरल लेगा। मैनी क्या है? Plural adjective. वर्ब देखो प्लूरल वर्ब लिया, नाउन प्लूरल लेगा। मैनी बेटा हमेशा प्लूरल नाउन लेता है, प्लूरल वर्ब लेता है, भाई इतना तो आता होगा, ये मान के चलते हैं कई बार। मैनी नहीं, मैनी अ क्या लेगा? तो बोलेंगे अच्छा मैनी अ, तो चलो many a book is available. जैसे ये लिखते हैं ना बच्चा खुद ही कंफ्यूज हो जाता है, मैम मैनी अ लगाए हो तो बुक लगा दिया और इज लगा दिया, जबकि कई किताबें हैं, एक किताब तो है नहीं, फिर बुक क्यों लगाया? सेम बात एक और तरीके से लिख सकते हो, मैनी अ। सेम बात एक और तरीके से लिख सकते हो, मैनी अ। अब बेटा मैनी अ सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब लेता है, बेटा ये आपको नहीं आता है, इससे ज्यादा क्वेश्चन आता है। बेटा बुक्स ऑन ग्रामर होगा, बुक्स ऑफ ग्रामर नहीं है, बुक्स ऑन ग्रामर। राम भाऊ याद रखना, ठीक है, प्रेपोजिशन का मिस्टेक कर रहे हो ऑफ लगा के, सुनो ठीक है। यानी ये स्ट्रक्चर जनरली लोग जानते हैं कि मैनी के साथ प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब, लेकिन मैनी अ के साथ सिंगुलर नाउन सिंगुलर वर्ब, इसमें आप कंफ्यूज कर जाते हो, इसलिए ये लगाया देखो, ठीक है, क्लियर। चलो नेक्स्ट आओ, a great many a good many. देखो ध्यान से, a good many a great many. अगर मैं ये कहूं अच्छी खासी संख्या में किताबें ग्रामर पर मौजूद है, आप कैसे लिखूं? अच्छी खासी संख्या में, a great many a good many books are available on grammar. A great many का मतलब अच्छी खासी संख्या में, गुड मैनी का मतलब अच्छी खासी संख्या में, दोनों का मतलब अच्छी खासी संख्या में। अब आ जाओ तो इससे रिलेटेड मैं क्वेश्चंस कैसे बनाऊं आपको। वन से लेकर फाइव तक क्वेश्चन करो, आप समझ जाओगे कि इसको बनाना कैसे है। जरा देखो, अ ग्रेट मैनी के साथ बेटा अभी प्लूरल नाउन बताया था, स्टूडेंट्स होगा।
ठीक है, मैनी अ के साथ सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब बताया था। मैनी अ के साथ सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब होगा। मैनी अ के साथ सिंगुलर नाउन और सिंगुलर वर्ब होगा। देखो अब कंट्रीज है बेटा, मैनी का सुपरलेटिव डिग्री मोस्ट लगा हुआ है, कोई बात नहीं, मैनी मोर मोस्ट होता है, लेकिन प्लूरल नाउन है यार, तो प्लूरल वर्ब होगा ना। ये देखो है ना, many a singular noun singular verb, a great many plural noun plural verb, many a singular noun singular verb. देखो, लेकिन देखो तीन क्वेश्चन मैनी पर है, एकमात्र क्वेश्चन अ ग्रेट मैनी पर है। तभी तो मैंने कहा कि भाई मैनी अ नहीं आता हमें, वो प्रॉब्लम है। चलो मीनिंग देख लो। A great many students have been declared successful, यानी काफी बच्चे सक्सेसफुल डिक्लेयर हुए हैं। Most countries in the world are for peace, अधिकांश देश बस चाहते हैं पीस हो, शांति हो, ठीक है। Many a man has realized that real happiness lies in making sacrifices. कई लोग ये रियलाइज किए हैं जो रियल हैप्पीनेस है, वास्तव में जो हैप्पीनेस है वो सैक्रिफाइस करने में। Many a man wants to be rich quickly, कई एक लोग बहुत जल्दी पैसे वाला होना चाहते हैं। Many a man has come to India from Canada to live here permanently, कई लोग कनाडा से इंडिया आए हैं यहाँ पे परमानेंटली रहने के लिए। आइए स्ट्रक्चर, नेक्स्ट स्ट्रक्चर, बेटा ध्यान से सुनना। <clears throat> अगर मैं कहूं प्रत्येक बच्चे ने अपना काम खुद किया है, जरा बताना कैसे बनाएंगे। प्रत्येक बच्चे ने अपना काम खुद किया है, जल्दी बताओ तो, फटाफट ट्रांसलेशन करो तो इसका। प्रत्येक बच्चे ने अपना काम खुद किया है, जल्दी से बताना। आशुतोष नेक्स्ट क्लास में कर दूंगी बेटा। यस दीपेन, फ्लिपकार्ट से बुक मत खरीदना। कैसे बोलोगे, जल्दी बोलो। प्रत्येक बच्चे ने अपना काम खुद किया है, प्रत्येक बच्चे ने, प्रत्येक, एवरी, प्रत्येक, ईच, दोनों में से कुछ भी उठा लूं। एवरी चाइल्ड, चाइल्ड क्यों लिख रही हूं, चिल्ड्रन क्यों नहीं लिख सकती हूं बेटा? एवरी सिंगुलर एडजेक्टिव है, ये सिंगुलर नाउन लेगा। हैज डन, हैज डन क्यों? By singular noun singular verb लेगा। हिज वर्क, हिज क्यों? क्योंकि <clears throat> प्रत्येक बच्चा के अकॉर्डिंग चलूंगी तो सिंगुलर एडजेक्टिव होगा, और खुद ही हिमसेल्फ सिंगुलर प्रोनाउन लेगा। देखो सब, Right, very good Vishu, very good. इसका मतलब है कि जब हम एवरी ले रहे हैं तो बेटा सिंगुलर नाउन लिए, सिंगुलर वर्ब लिए, सिंगुलर एडजेक्टिव लिए और सिंगुलर प्रोनाउन लिए। ये देखो, यानी जब हमने ईच और एवरी से करा दिया तो वन लगाओगे तब क्या होगा? One child has done his work himself. फिर एनी, एनी के साथ भी चाइल्ड आएगा, नो, नो के साथ भी चाइल्ड आएगा, ओनली, ओनली के साथ भी चाइल्ड आएगा। मतलब, मतलब ये है कि हम अलग-अलग क्यों पढ़ें, हम इन सबको एक साथ क्यों ना ले लें। और ये सारा जो मैंने एक साथ लिया है, देखो जरा ध्यान से, each, every, one, any, no, only. बेटा ये सारे एडजेक्टिव्स हैं, इनके साथ जो आए ना ये सारे के सारे सिंगुलर आए हैं। देखो सारे एडजेक्टिव के साथ सारे सिंगुलर आए, लेकिन बेटा मैं एक क्यों पढ़ाऊं, मैं क्यों ना एक काम करूं कि सारा एक साथ कर दूं। और ये सारा एक साथ करने के लिए मैं क्यों ना आपको ऐसे दिखा दूं। देखो अब पूरा कहूं बेटा एक साथ रट्टा मारो, एक साथ, एक साथ कैसे रट्टा मारोगे? Each, every, everyone, someone, somebody, nobody, none, one, any, more than one. देखो यानी मैंने कहा क्या, each, every, one, any, no, only. उसके बाद देखो ईच, एनी, वन यहां पर भी है, लेकिन यहां पे प्रोनाउन भी है। बेटा ईच जानते हो क्या है? एडजेक्टिव भी है और प्रोनाउन भी है। Everybody, everyone, someone, somebody, no one, nobody, सारा सिंगुलर। मैनी अ, मैनी अ पढ़ चुके थे, याद है ना, सिंगुलर है ना। मोर देन वन और नथिंग बट, मैंने सारा एक जगह इकट्ठा किया। बेटा आप लोग जितने लोग बुक्स का प्रॉब्लम लिख रहे हो ना, अपने ऑर्डर नंबर के साथ लिखो और ऑर्डर नंबर उतारो और सबको फोन कराओ, ठीक है। ये सारा सिंगुलर है, देखो सारा सिंगुलर है और सबके साथ singular adjective, singular pronoun, singular verb, सब कुछ सिंगुलर लगेगा। चलिए दो से लेकर सिक्स तक, एक बार दो से लेकर पहले फाइव तक बनाओ तो। यस प्रभात, रविपाल का देख लो। हम्म, दो से लेकर फाइव तक जल्दी फटाफट बनाओ तो। <clears throat> एक्स्ट्रा वर्ड कोई जरूरत नहीं, कोई डिफरेंस नहीं है, कोई डिफरेंस नहीं है। सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आउट हो गया बच्चों, याद रखना। हम्म, देखो सेकंड क्वेश्चन, ध्यान से सुनना बेटा। You can apply for any, any है बेटा, एनी है तो पोस्ट होगा, पोस्ट्स नहीं, क्योंकि एनी क्या था, सिंगुलर नाउन लेता था, अभी बताया था आपको। दूसरा एवरी, बेटा एवरी के साथ मूवीज नहीं आएगा, मूवी आएगा। You suggested वर नहीं होगा, वॉज होगा, यानी सब कुछ सिंगुलर। एवरी आया तो सिंगुलर नाउन और एवरी आया तो सिंगुलर वर्ब, यानी each, every, everyone, someone, सब कुछ सिंगुलर होगा। ठीक है मिथिलेश, ऑर्डर नंबर 82 तो हो ही नहीं सकता बेटा, इसीलिए आप एक बार फिर से चेक करो। ठीक है, प्रत्येक मूवी जो तुमने सजेस्ट किया था वो देखने लायक था, यानी वर्थ वॉचिंग मतलब देखने लायक। Each boy, okay singular noun बिल्कुल सही है। हैज सिंगुलर वर्ब बिल्कुल सही है। हैंडेड हिज वर्क, बेटा सिंगुलर एडजेक्टिव, देखो ईच बॉय के साथ हिज वर्क आएगा। अब जानते हो जैसे मैंने कहा each boy has done his work, फिर ध्यान आएगा यार ईच बॉय कैसे, क्लास में तो लड़के भी हैं, तो मुझे क्या कहना चाहिए, मुझे कहना चाहिए each boy and each girl. लेकिन बेटा मेरा मतलब तो ईच है ना, प्रत्येक पर ही तो है, तो इसीलिए each boy and each girl, बेटा ऐसे कंडीशन में आपको हैज ही लगाना है, एंड पे मत जाना, ईच पे जाना। आप कहोगे अब इसको क्या करें, बॉय के अकॉर्डिंग चलेंगे तो हिज आएगा, गर्ल के अकॉर्डिंग चलेंगे तो हर आएगा। अब दोनों में से क्या लगाएँ, दोनों ही लगाना पड़ेगा, हिज ओब्लिक हर वर्क। देखो each boy and each girl has done his oblique her work. ठीक है, यहां तक समझ में आ गया, देखो यहां तक समझ में आ गया, राइट। देखो ध्यान से बेटा, अब यहां तक तो हमें समझ में आ गया कि भाई ईच सिंगुलर है, एनी सिंगुलर है, एवरी सिंगुलर है, लेकिन वी तो भाई वी तो प्लूरल है। कहोगे मैम ईच तो है यहाँ पे, बेटा ईच सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट यहाँ पे वी है, तो बेटा वी के अकॉर्डिंग हैव चलेगा, वी हैव, देखो है ना, क्लियर। देखो राइट? इसीलिए सब्जेक्ट पर ध्यान दो। ये सब्जेक्ट है वी, यहां पर ये सब्जेक्ट है, ईच सब्जेक्ट है तो सिंगुलर है। अब फिर से आ जाओ, Varun, yes Varun, yes Varun Tayal, हाँ। Each, every, everyone, someone, somebody, nobody, none, one, many, more than one, है ना। ये सारा रट्टा मार जाओ कि भाई ये सब सिंगुलर, इनके साथ सब कुछ सिंगुलर आएगा। चलिए फिर से और क्वेश्चन देखते हैं, आ जाओ वन से लेकर फोर तक, जल्दी देखो तो फटाफट, मैं हट जा रही हूं सामने से। हम्म, one must perform one's duty <clears throat> oneself, इसी को तो कहते हैं syntax. One, one's, oneself. Someone singular है, इज बिल्कुल आ गया सिंगुलर, सही है। अब एवरीवन भाई इज आएगा। Every child in the class is wearing आएगा। देखो यानी जो हमने पढ़ा है बेटा, एग्जाम के क्वेश्चन और आसान दिखते हैं। देखो तो एवरी है तो चिल्ड्रन नहीं चाइल्ड है, और आर नहीं इज आएगा। वैसे ही यहां पे आओ, every boy and every girl, आप जरा ध्यान से देखो एंड है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Every boy and every girl were given, बेटा हम एवरी के अकॉर्डिंग चलेंगे, वॉज गिवन, क्योंकि अगर मैं कहीं कहूं एवरी बॉय वॉज गिवन, आप कहें अच्छा एवरी बॉय और एवरी गर्ल भी है भाई, तो भी एवरी से मतलब है मुझे, ठीक है। एवरी वन वॉज हैप्पी, देखो किसी का कोई मतलब नहीं पता हो तो बता दो, समझा दो, हो गया। अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर को समझो, ये देखो एवरी ईच का ध्यान से सुनना बेटा, मैं वन को उठाती हूँ क्योंकि मैंने वन आपको पढ़ाया था पीछे भी, यहां भी वन है, ध्यान से सुनना। वन बॉय, मैं एक की तरफ इशारा कर रही हूँ, one boy has done his work himself, एक ही लड़का, one boy has done his work himself. आप ध्यान से देखो, one of the boys, one of the boys, लड़कों में से सिर्फ एक ने।
Has done his work himself. Difference क्या बोलोगे, बात तो दोनों सेम है। एक में मैंने कहा एक लड़के ने अपना काम खुद किया है, दूसरे में मैंने कहा लड़कों में से एक ने अपना काम खुद किया है, लड़कों में से एक ने, यानी वन ऑफ द बॉयज कहा मैंने। अब बेटा देखो ध्यान से, one of the boys, one के बाद ऑफ लगाया तो बॉयज लगाया, plural noun, one of them कहा, प्लूरल प्रोनाउन, उसके बाद सिंगुलर वर्ब है, has done his work himself. मतलब each, any one, none, everybody, everyone, someone, somebody, neither, either. अभी बताएँगे नीदर ईदर क्या है बेटा। इसके बाद अगर ऑफ आएगा तो उसके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन तो प्लूरल होगा, लेकिन बाकी सब सिंगुलर होंगे। उसके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन प्लूरल होगा, लेकिन बाकी सब सिंगुलर होंगे। देखो जो अभी समझाया आपको, देखो one of them singular verb, every one of the students plural noun singular verb, none of them singular verb. देखो ऑफ के चक्कर में बेटा प्लूरल आया है, लेकिन उसके बाद आने वाला वर्ब सिंगुलर है। 4, 5 एंड 6 एंड 7, चलो तो जल्दी बनाओ तो 4, 5, 6 एंड 7। वन ऑफ द बॉयज कहा था मैंने, तो प्लूरल नाउन आ गया ऑफ के बाद, सिंगुलर वर्ब है इज, कहां से इज, सिंगुलर वर्ब आर नहीं इज आएगा, लेकिन इज देखो तो कश्मीर वैली में आतंकवादियों में से एक बेटा मारा गया, मारा गया बेटा पास्ट टेंस, आर हटा के इज नहीं वॉज कर देना बस। ईदर ऑफ, ऑफ लगा है, रोड्स हैं, तब भी हम सिंगुलर वर्ब लगाएँगे। बेटा ईदर का मतलब याद रखना वन आउट ऑफ टू, दो में से एक। One of my desires plural noun, आगे सिंगुलर वर्ब, बस यही तो बोल रही हूं मैं। वन बॉय, अगर वन होता खाली तो बेटा डिजायर होता है, लेकिन वन ऑफ माई डिजायर्स है। ऑफ के तुरंत बाद आने वाला बेटा नाउन या प्रोनाउन प्लूरल होता है, लेकिन वर्ब इत्यादि सब कुछ सिंगुलर होगा। ठीक है, कोई भी बुक बेटा लेना है तो लो, लेकिन वॉल्यूम 1 पहले सबसे पहले कर लेना। चलो 7 से लेकर 11 तक जल्दी करो तो फटाफट।
Each of the students has singular verb, बिल्कुल सही है, his own research paper. Each of these boys plays, each of these girls is, each one of you, बेटा यू है तो मेकअप योर माइंड होगा ना, you your, one of the boys, तो यहां पे बॉयज यानी डिजीजेस होगा, each of these boys plays होगा। देखो ऑफ के बाद आने वाला नाउन प्लूरल होगा, लेकिन उसके बाद आने वाला बेटा सब कुछ सिंगुलर होगा, है ना। देखो क्लियर, आप खुद देख लो कि वन ऑफ द बॉयज था तो one of the plural noun, one of the plural noun singular verb, one of you है बेटा तो यू के अकॉर्डिंग तो योर ही चलेगा। Each of the plural noun singular verb, each of the plural noun singular verb, ठीक है। फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ देखो, one of my teachers, one of my teachers है and one of my friends है। ये देखो one of my teachers, one of my friends, देखो, and one of the most widely spread bad habits, one of the boys था तो वन ऑफ द हैबिट्स होगा ना। समझ में आ गया? नेक्स्ट आओ, मैंने अभी कहा था ना आपको, मैं आपको नीदर, ईदर, नन सब का मतलब बताना चाहती हूं। देखो नीदर का मतलब होता है दो में से एक भी नहीं, दो में से एक भी नहीं, ठीक है ना। नीदर का मतलब दो से अधिक में से एक भी नहीं, नन। दो में से एक भी नहीं, नीदर। दो से अधिक में से एक भी नहीं, नन। दो में से एक, ईदर, और दो से अधिक में से एक, वन, ठीक है। एवरी बेटा प्रत्येक, और अगर इस प्रत्येक पर जोर दे दोगे, जोर और जोर देना चाहते हो, ओके, तो ईच लगा दो। 14 में क्या कर रहे हो, टीचर्स आएगा, yes, one of my teachers है ना, वन ऑफ द बॉयज था तो वन ऑफ द टीचर्स हो जाएगा। अब आओ, जो आपको समझाया अभी बस उसी में से करा रही हूं। लो 1 से लेकर 5 तक देखो तो 6 तक देखो, ध्यान से देखना, neither of the three routes, बेटा थ्री रूट्स है तो तीन में से एक भी नहीं, नन होगा। आपके घुटने बेटा सिर्फ दो ही घुटने हैं आपके पास, तो दो में से एक भी नहीं, नीदर होगा, है ना। पचास गेस्ट में से किसी एक ने अपना बैग लूज कर दिया है, बेटा पचास में से एक वन होगा, है ना। मैंने कहा घुटने कितने हैं, दो, तो दो में से एक भी नहीं, नीदर ना। तीन में से एक भी नहीं तो नन होगा, ठीक है, क्लियर। <clears throat> कौन सी बुक बेस्ट है बेटा? सबसे पहले तो वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू ले लो, और अगर हो सके तो वो क्या आपकी बुक ले लेना। चलो अब सुनो, बनाना ट्री का, बनाना का प्लांट होते हैं ना छोटे छोटे, प्रत्येक भाग यूजफुल है बेटा। जानते हो बनाना, कोकोनट, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। मैं ये कह रही हूं कि भाई इसका प्रत्येक भाग, तो मैं एवरी लगा दूं, कहोगे मैम एवरी पर जोर देना चाह रहा है, ये जोर देना चाह रहा है। मैन को अपने लाइफ का प्रत्येक स्टेज को वैल्यू करना चाहिए। जब आप प्रत्येक पर जोर देते हो ना, तो बेटा एवरी के बदले में ईच लगाते हैं। चलो, neither of these two documents, बेटा दो डॉक्यूमेंट्स है, दोनों में से एक भी नहीं, नीदर तो सही है, लेकिन बेटा नीदर ऑफ के बाद आने वाला नाउन तो प्लूरल होगा, लेकिन वर्ब तो सिंगुलर लगेगा ना। जो आपने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं ना दो, उनमें से एक भी आपका जो दावा है प्रॉपर्टी पर उसको सपोर्ट नहीं करता। देखो, ठीक है, बताओ हो गया, समझ में आ गया? सेवेंथ, एट्थ एंड नाइन्थ। देखो स्प्रेड्स कैसे होगा बेटा? वाइडली स्प्रेड बैड हैबिट्स है तो हैबिट्स होगा ना, नाउन प्लूरल होता है ना, ठीक है। देखो neither of the, neither of the plural noun singular verb, neither of the plural noun singular verb, neither of the plural noun. अब दो ही बुक्स हैं तो one of these two books, देखो either of these two books लगा सकते हो, है ना।
दो में से कोई भी एक ले लो, either of these two books. अगर मैं बात करूं, ये कह रहा है कि जो स्काउट लीडर्स थे उनमें से किसी को पता नहीं था एनिमल्स को कैसे ट्रैप किया जाए या माउंटेनिंग के लिए माउंट जो माउंटेनिंग करने के लिए जा रहे थे ये लोग, वो कैसे जाया जाए, ठीक है, कैसे प्रिपेयर किया जाए। देखो हर जगह एक ही चीज बता रही हूं मैं, ऑफ के बाद आने वाला noun plural verb singular, of के बाद आने वाला noun plural verb singular, of के बाद आने वाला नाउन प्लूरल वर्ब सिंगुलर। दो में से एक भी नहीं, नीदर, दो में से एक इधर, है ना, दो से अधिक में से एक भी नहीं, नन, दो से अधिक में से एक, वन, राइट। अब हमारा ये पॉइंट देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कितना बच गया? बस थोड़ा सा बचा हुआ है। One boy has done his work himself. दूसरा, वन ऑफ द सारे boys, one of the boys has done his work himself. काम तो एक ही लड़के ने किया है। आप कहोगे मैम काम तो बहुतों ने सबमिट किया है, लेकिन उसमें से सिर्फ एक लड़के ने अपना काम खुद किया है, वो कैसे बोलेंगे? वन ऑफ द बॉयज, कौन से बॉयज भाई? Who have submitted their work. Boys कौन से? Who have submitted their work. बेटा ये जो है ना पार्ट, ये पार्ट अलग है कि लड़कों में से कौन लड़के भाई जिन्होंने अपना काम सबमिट किया है। देखो बॉयज के अकॉर्डिंग सब कुछ प्लूरल चला, लेकिन मात्र एक लड़के उसमें से has done his work himself. बेटा ये दो भाग है, दो सेंटेंस है, उन दोनों सेंटेंस को हमने ये हु से जोड़ा है। हु के बाद आने वाला वर्ब who के पहले आने वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलेगा। और इस हु ने भाई पूरा दो सेंटेंस को, कौन सा दो sentence, one has done his work himself को इस boys have submitted their work से जोड़ा है। ठीक है, क्लियर, समझ में आया? बोलो, आ जाओ। अब आप फटाफट सेकंड, थर्ड और फोर्थ देखो, फिर मैं आगे का कराऊंगी। She is one of the leaders. बेटा ये relative pronoun, W H family और दैट, यही तो होता है बस। दैट के बाद बेटा वही वर्ब आएगा जो दैट के पहले सब्जेक्ट है।
ये महिला उन ग्रेट लीडर्स में से हैं जो ग्रेट लीडर्स फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान एक्टिव थे। ठीक है, देखो, ठीक है, फिर देखो क्या कहा मैंने, वन ऑफ द प्लेयर्स, बेटा हु आ रहा है सेम, इसके पहले प्लेयर्स है तो इसके बाद प्लूरल वर्ब होगा ना, right. He is one of the players who play. Again who यहां पे देखो तो आई है तो इज नहीं एम होगा, क्योंकि हु के पहले जो सब्जेक्ट है इसी को कहते हैं रिलेटिव प्रोनाउन के बाद आने वाला वर्ब एंटीसीडेंट से मैच करता है। देखो अगेन फिफ्थ नंबर, अभी रुकना, हु आई के अकॉर्डिंग एम, प्लेयर्स के अकॉर्डिंग have, राइटर्स हु के अनुसार चलेंगे तो राइटर्स के अकॉर्डिंग चलेगा। देखो तो ठीक है, फाइव नंबर छोड़ के बात चल रहा है बेटा, ठीक है। नेक्स्ट आओ, इजंट इट, देखो बेटा मैंने कहा है इट इज आई, तो अगर मैं क्वेश्चन पूछूंगी इट इज आई का, तो कहोगे मैम क्वेश्चन पूछ रहे हो तो ये जो इट है इसको आई के पहले लगा दो, इज इट आई, है ना, और नेगेटिव है तो इजंट आई होगा। बेटा वही तो इजंट आई वो है, तो फिर मी का है आई आएगा, और आई के अकॉर्डिंग चलेंगे तो इज नहीं एम होगा। ये देखो, isn't it I who am to blame, क्या ये मैं नहीं हूं जिसको घाटा हो रहा है, who is at loss. It was I, I के अकॉर्डिंग चलेंगे तो हैज नहीं हैव होगा। देखो और याद करो one of the most important factors होगा ना, वन ऑफ द बॉयज होता है ना बेटा, तो वन ऑफ द फैक्टर्स होगा, और फैक्टर्स के अकॉर्डिंग देखो कंट्रीब्यूट तो ठीक है। हम्म, बोलो समझ में आ रहा है?
सो ये है जो मैं आपको समझाना चाह रही थी कि रिपोर्टिंग वर्ब के बाद याद रखना, सॉरी, जो रिलेटिव प्रोनाउन है इसके बाद आने वाला verb, relative pronoun who, which, that के बाद जो वर्ब आता है बेटा, ये वर्ब इसके पहले आने वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चलता है। इसलिए मैंने कहा इट इज मैं हूं, ये मैं हूं, इट इज आई, हु लगाया तो बेटा आई के अकॉर्डिंग चलेंगे तो एम आएगा ना, इज कहां से आएगा? समझ में आया? पांचवा तो यही था बेटा, इट इज आई। अगर क्वेश्चन पूछना है तो इज इट आई हो गया, और नेगेटिव क्वेश्चन पूछना है तो इजंट आई होगा। ये मैं हूं, मैं बेटा सब्जेक्ट है यहां पे, ठीक है। अब सुनो, लेकिन मैं अगर थर्ड में आऊं ना तो आप देखो क्या है, पूरा सेंटेंस को एक बार पढ़ो। He is one of the players who play, लेकिन बेटा ये उन खिलाड़ियों में से है जो खिलाड़ी अपने देशों के लिए, अपने देश के लिए, बहुत सारे खिलाड़ी हैं उनके देश, इस लड़के के देश के लिए थोड़ी खेलेंगे। याद करो मैंने कहा था ना, प्लेयर्स प्ले देयर, ये एक पार्ट था, ठीक है। चलो, do you know that it was I who have हो गया। क्या तुम्हें पता है ये मैं हूं जिसने ये ब्यूटीफुल वर्क किया है? And one of the most important factors मैंने बता दिया था ये, राइट? और इसने लिखा है बेटा कि अपार्ट फ्रॉम दिस आपको थोड़ा मीनिंग समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर मीनिंग नहीं समझोगे ना तो एक प्रॉब्लम हो जाएगा। वो ये प्रॉब्लम होगा कि आप कहोगे अच्छा मैम देखो ना दैट है, रिलेटिव प्रोनाउन है, तो नॉवेल्स है, तो हैव तो सही है, लेकिन बेटा ये कह रहा है सिर्फ एक ही नॉवल छपा है, इस आदमी ने कई नॉवेल्स लिखे हैं, there is only one of his novels that has been published. तो कभी-कभी मीनिंग भी समझ लो, है ना, हमेशा नियम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करते, ठीक है। Clear? We have finished this chapter today. चलो, thank you so much, good.